हेलो एवरीवन, Aakar IAS के ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पर आप सभी का स्वागत है। आज हम उपस्थित हुए हैं यहाँ पर जो एमपीपीएससी के द्वारा या मध्य प्रदेश लोक सेवा आयोग के द्वारा जो सिलेबस में परिवर्तन किया गया है। सिलेबस में परिवर्तन चाहे वो विषय वस्तु के स्तर पर हो, चाहे वो पैटर्न के स्तर पर हो या फिर मार्किंग के स्तर पर हो, हर संदर्भ में हम लोग यहाँ पर डिस्कस करेंगे। फिर अगर हम लोग बात करें कि परिवर्तन का जो दौर है, बहुत सारे स्टूडेंट्स हैं जो इस बात को लेकर परेशान हैं कि कैसे पढ़ाई की जाए, आयोग सिलेबस में चेंज क्यों करता है, ऐसे पैटर्न्स में अचानक परिवर्तन क्यों हो जाते हैं। तो वैसे अगर मैं आपसे कहूँ कि ये एक परंपरा है आयोग की, और जब से मैं एमपीपीएससी आयोग से जुड़ा हूँ या इसके एग्जामिनेशन से जुड़ा हूँ, चाहे मैं विद्यार्थी के रूप में था तब भी मैंने देखा है सिलेबस में परिवर्तन होते हुए, और वर्तमान में एक शिक्षक के रूप में हूँ तो भी मैं सिलेबस में समय के समय के आधार पर या समय समय पर परिवर्तन को देख रहा हूँ। जैसे अगर हम लोग बात करें कि आप लोग परिवर्तन में देखोगे 2008 में, 2008 में भी सिलेबस में परिवर्तन हुआ था। 2005-8 के पहले का पूरा का पूरा सिलेबस थोड़ा सा अलग था, 2008 के बाद थोड़ा सा पैटर्न अलग हुआ। फिर उसी प्रकार से अगर मैं कहूँ 2011 के आसपास एक परिवर्तन हुआ। फिर आप लोग आगे आओगे जब सी सेट इंट्रोड्यूस हुआ था तब की मैं बात कर रहा हूँ। फिर उसके बाद 2014 की बात करें, 2014 के आसपास भी सिलेबस चेंज हुआ था। वहां पर आपके जो ऑप्शनल विषय थे, ऑप्शनल विषय हट गए थे पूरे के पूरे। फिर आप लोग देखोगे 2019 और 20 के बाद जो चलता रहा प्रक्रिया, 2020 के जो एग्जाम्स हुए थे वो सारे के सारे नए पैटर्न पर आधारित थे। फिर उसके बाद अभी हाल में फिर से एक चेंज हो गया। तो मुझे ऐसा लगता है कि अगर किसी भी प्रकार का परिवर्तन होता है, सिलेबस में चेंज होता है, तो इसको एक प्रक्रिया का हिस्सा माना जाना चाहिए, ना कि इसके लिए परेशान होना चाहिए। हाँ, ये बात सही है कि अगर हम पहले पढ़ चुके हैं, पुराने पैटर्न में हम लोग पढ़ चुके होते हैं, तो उसकी हमें आदत सी हो जाती है। आदत सी होती है, चाहे वो मार्किंग के संदर्भ में हो, तो हमें याद रहता है पहले 3 नंबर में लिखा करते थे, 5 नंबर में लिखते थे, 11 नंबर में लिखते थे, वहां पर परिवर्तन हो गया, अब परिवर्तन हो गया 2, 7 और 10 का। फिर अगर मैं कहूँ वर्डिंग की बात करते हैं, वर्डिंग होती है कितने शब्दों में लिखना है, कितने मिनट में चीज़ों को अ, हल करना है, इसकी भी एक प्रक्रिया होती है। ये सारी की सारी चीज़ें मेरी आदत में आ चुकी होती हैं, सारे के सारे स्टूडेंट्स होते हैं उनकी आदत में आ चुकी होती है। और अगर मैं कहूँ एक शिक्षक के रूप में अगर मैं कहूँ तो ये भी हमारे आदत में है कि जब कभी क्लास में पढ़ाते हैं तो ये बोल देते हैं हाँ ये 2 नंबर के हिसाब से तैयार करना है, ये 5 नंबर के हिसाब से, 7 नंबर के हिसाब से, जो कुछ भी होता है। तो जैसे पहले बोलता था 3 नंबर, 5 नंबर और 11 नंबर, अब अगर क्लास के दौरान होता तो कभी वही पुराने के पुराने शब्द लौट आते हैं।
तो ये प्रक्रिया होती है और इस परिवर्तन से जब परिवर्तन होता है तो सीधी सी बात है, हमारी जो आदत होती है उस आदत में भी परिवर्तन होता है, उसकी वजह से परेशानियाँ होती है। ठीक है, तो हम लोग यहाँ पर कुछ महत्वपूर्ण टॉपिक्स हैं, कहाँ पर क्या हमें नया पढ़ना है और कहाँ से पढ़ना है, उसके बारे में हम लोग यहाँ पर बात करेंगे। अगर हम लोग बात करें मटेरियल की बात करें, स्रोत की बात करें, तो कुछ स्रोत मैं आपको बता दूँगा। सीधी सी बात है, चाहे वो आकार संस्थान से जुड़ा हुआ हो या फिर कहीं अन्य किसी यूनिवर्सिटी से या किसी रेफरेंस बुक से जुड़ा हो, किसी यूनिवर्सिटी का पाठ्यक्रम होगा, वहाँ से कोई सोर्स आपको मिलेगा, तो उन सारे के सारे सोर्सों पर मैं चर्चा करूँगा। अगर हम लोग बात करें कि स्रोत की अवेलेबिलिटी की बात करें, तो संस्थान के द्वारा एक निश्चित समय के बाद आपको स्रोत उपलब्ध कराए जाएँगे, नोट्स उपलब्ध कराए जाएँगे। लेकिन अगर किसी विद्यार्थी को ऐसा लगता है कि हाँ उसके पास टाइम है, वो अपने स्तर पर मेहनत कर सकता है, तो मैं जब डिस्कस करूँगा सिलेबस पर, तो उस सिलेबस के दौरान मैं सोर्स बताते चलूँगा कि ये सोर्स यहाँ से, टॉपिक यहाँ से मिल सकता है, यहाँ पर जाके आप इसको पढ़ सकते हो, तो आप अपने स्तर पर भी इसे कर सकते हो। ठीक है, तो चलिए चलते हैं हम लोग सबसे पहले प्रीलिम्स के एग्जामिनेशन के स्तर पर चलते हैं। यहाँ पर कौन-कौन से मेजर चेंजेस हुए और वो सारे के सारे जो चेंजेस हुए वो आपको कहाँ से मिलेंगे। ठीक है, जैसे अगर हम लोग बात करें यहाँ पर ये सारे के सारे जो जितने भी रेड कलर में हैं, ये सारे के सारे वो टॉपिक्स हैं जो नए जुड़े हैं पाठ्यक्रम में, नए तरीके से जोड़े गए हैं, उनकी, उनको, आ, हाईलाइट किया गया है। तो यहाँ पर आप लोग देखोगे पहला ही टॉपिक है जो भारत का इतिहास है, उस भारत के इतिहास में लिखा है प्राचीन भारतीय ज्ञान परंपरा, भारतवर्ष, वेद, उपनिषद, अरण्यक, ब्राह्मण, षठ दर्शन, ये सारे के सारे सेक्शंस आपके यहाँ पर मेंशन है। सबसे बड़ी बात ये कि यहाँ पर जितने भी टॉपिक्स मेंशन है ये लिखने के क्रम में आपको नए दिख रहे हैं। ये यहाँ पर डिस्क्रिप्शन अलग-अलग हर चीज का, हर चीज को अलग-अलग तरीके से मेंशन कर दिया गया है। अदरवाइज अगर हम लोग बात करें ये सारे के सारे सेक्शन हम लोग वैदिक काल में या फिर प्राचीन काल में कहीं ना कहीं पढ़ते हैं। जैसे अगर हम लोग बात करें तीर्थंकर की बात करें तो जब हम लोग जैन धर्म की बात करते हैं, छठी सदी ईसा पूर्व की बात करते हैं, तब हम वहां पढ़ते हैं। बोधिसत्व की बात करें तो बोधिसत्व हम लोग जब हम लोग बुद्ध का समय होता है, बुद्ध के समय की बात करते हैं, तब हम लोग पढ़ते हैं। इसी तरीके से बहुत सारे सेक्शन हम लोग यहाँ पर पूरे के पूरे प्राचीन काल में पढ़ते हैं। ये बात अलग है कि जैसे वेद है, उपनिषद है, यहाँ पर अरण्यक, ब्राह्मण ग्रंथ है, ये सारे के सारे सेक्शन हम लोग वैदिक साहित्य के अंतर्गत पढ़ते हैं। और अगर हम लोग बात करें ये सारे के सारे सेक्शन आपको आकार के नोट्स में मिल भी जाएँगे। हाँ, ये बात अलग है कि पहले ये सारे के सारे टॉपिक्स मेंशन नहीं थे, अब ये सारे के सारे टॉपिक्स अब मेंशन कर दिए गए हैं। ठीक है, अब इसमें से जैसे कुछ टॉपिक अगर मैं कहूं हाँ ठीक है वो नहीं है, उनके लिए आपको थोड़ा सा प्रयास करना पड़ेगा। जैसे अगर हम लोग बात करें प्राचीन भारतीय ज्ञान परंपरा, वैसे अगर मुझसे पूछा जाए कि यहाँ पर जो प्राचीन भारतीय ज्ञान परंपरा है, ये ओवरऑल अगर मैं कहूँ इसको मेंस में होना चाहिए था, लेकिन ये आ चुका है कहाँ पर, प्री में। ये थोड़ा सा निबंधात्मक है, क्या निबंधात्मक है। और अगर आप लोग देखोगे निबंध का सेक्शन, उस निबंध के सेक्शन में भी आपको ऐसे ही मिलता जुलता क्या मिलेगा, टॉपिक मिलेगा। तो ये निबंधात्मक नेचर का है, फिर भी यहाँ पर दिया हुआ है। अब जैसे अगर हम लोग बात करें प्राचीन ज्ञान परंपरा, इस प्राचीन ज्ञान परंपरा का मतलब होता है कि प्राचीन काल में कैसे ज्ञान की प्राप्ति होती थी। जैसे अगर मैं कहूँ आरंभिक ज्ञान कैसा होता था, प्राथमिक ज्ञान का तरीका क्या था, उच्च शिक्षा है, उच्च शिक्षा कैसे प्राप्त की जाती थी, जैसे गुरुकुल परंपरा है, ये सारी की सारी चीजें हैं। और ये अगर मैं आप लोगों से कहूँ जो भारत की नई शिक्षा नीति है, उस नई शिक्षा नीति से संबंधित ये पूरी की पूरी क्या है, टॉपिक है। पूरा का पूरा टॉपिक ही आप लोगों को वहां पर मिल जाएगा, विषय वस्तु यहीं से आपको मिल सकती है। फिर उसके बाद अगर हम लोग बात करें, ये वाला जो सेक्शन है, अगर आप लोगों ने एक शिक्षा शास्त्र विषय होता है, उस शिक्षा शास्त्र विषय है, उसमें जो बीए फर्स्ट ईयर का है, बीए फर्स्ट ईयर के सिलेबस में ये चीज एकदम से ओवरऑल क्या है, मेंशन की हुई, ठीक है। तो ये जितने सारे के सारे सेक्शन है, इसमें से आप लोग तो एक तो ये नई शिक्षा नीति का टॉपिक हो सकता है, उससे आप लोग ले सकते हो मैटर। फिर अगर मैं कहूँ जो शिक्षा शास्त्र विषय है, उस शिक्षा शास्त्र शास्त्र से आप लोग विषय अपना चूज कर सकते हो, कंटेंट यहाँ से उठा सकते हो। इसके अलावा बहुत सारी चीजें हैं, ये एंशिएंट हिस्ट्री का टॉपिक है, एंशिएंट हिस्ट्री में चीजें आपको मिल जाएंगी। चलिए यहाँ से हम लोग बढ़ते आगे, बाकी तो सारी की सारी चीजें वही की वही यहाँ पर है। फिर उसके बाद अगर हम लोग बात करें, यहाँ पर है भारत की सांस्कृतिक विरासत में एक सेक्शन है कला प्रारूप साहित्य और क्या है, पर्व एवं उत्सव का है। तो यहाँ पर अगर आप लोग बात करोगे ये पूरे के पूरे सेक्शन को, तो यहाँ पर देखिए, यहाँ पर एक टर्म इस्तेमाल हुआ है कला प्रारूप, यहाँ पर एक है साहित्य और यहाँ पर है पर्व एवं उत्सव। अगर आपसे मैं कहूं, ध्यान सुनना, ये वाला है प्राचीन काल के संदर्भ में सांस्कृतिक विरासत का। अब जैसे अगर मैं कहूं इतिहास के संदर्भ में, ये कला का सेक्शन है, ये सारे के सारे टॉपिक्स आप लोग ना नोट्स में पढ़ते हो और आपके पास मटेरियल पहले से है, बस ये किसका स्थान अलग है। जैसे अगर हम लोग बात करें कला प्रारूप में, आप बहुत सारी चीजें आप लोग आसानी से पढ़ सकते हो, पढ़ते आते हो। जैसे अगर मैं कहूँ चित्रकला की बात करूं, स्थापत्य कला की मैं बात करूं, चाहे वो चित्रकला है, स्थापत्य कला है, संगीत कला है, मूर्ति कला है, ये सारे के सारे सेक्शन आप लोग ना इतिहास में कहीं ना कहीं पढ़ते हो। चाहे वो अगर मैं कहूँ मौर्य काल की स्थापत्य कला हो जाए, वहां पर आप लोग पढ़ते होंगे। फिर चाहे गुप्त काल का हो, गुप्त काल में चाहे चित्रकला की बात करें, चाहे स्थापत्य कला की बात करें। फिर अगर आप लोग वहां पर पहुंच जाओगे सल्तनत काल में, सल्तनत काल में भी यही चीजें आपको मिल जाएँगी। मुगल काल पहुंचोगे, मुगल काल में भी यही सारी चीजें आपको मिल जाएँगी। तो वहां पर संगीत भी मिलेगा, चित्र भी आपको मिल जाएगा, स्थापत्य भी आपको मिल जाएगा। ये सारे के सारे सेक्शन हम लोग कहीं ना कहीं से पढ़ते हैं। हाँ, अलग से मेंशन है, मैंने आपसे कहा चीजें यहाँ पर अलग से मेंशन है, अदरवाइज ये सारे के सारे स्रोत अपने पास उपलब्ध हैं। फिर उसके बाद अगर हम लोग बात करें साहित्य की बात करें, साहित्य की चाहे प्राचीन काल की मैं बात करूं, चाहे मध्यकाल की बात करूं, चाहे आधुनिक काल की बात करूं, ठीक है, आधुनिक काल में तो ठीक है पत्र पत्रिकाएं और पुस्तकों का अलग सेक्शन चलता है, लेकिन अगर साहित्य शब्द का मर्म समझा जाए तो साहित्य शब्द आपको विशेष रूप से दो कालखंडों के लिए इस्तेमाल होता है। एक होता है एंशिएंट हिस्ट्री वाला सेक्शन है और दूसरा मिडाइवल वाला जो सेक्शन है वहां के लिए साहित्य का विशेष उल्लेख होता है। बाकी हाँ ठीक है, होता मॉडर्न में भी है। चलिए यहां से अगर हम लोग बात करें साहित्य में तो आप लोग साहित्य बता सकते हो, जैसे वैदिक साहित्य होगा, वैदिक काल का साहित्य हम लोग बता सकते हैं, जैन साहित्य हो गया, बौद्ध साहित्य हो गया, ये इस पर भी हम लोग पढ़ते हैं। मटेरियल आपके पास है और संबंधित विषय पर जो संबंधित विषय का जो टीचर होता है उस पर डिस्कस भी करता है। फिर उसके बाद अगर हम लोग बात करें यहाँ पर, फिर चाहे गुप्त काल का साहित्य हो तो गुप्त काल का साहित्य है, भरपूर साहित्य है, वहां पर भी हम लोग पढ़ते हैं। यहां से आगे हम लोग बात करें तो फिर जब हम लोग मिडाइवल में बात करेंगे तो मिडाइवल में भी हम लोग पढ़ते हैं। सीधी सी बात है, वहां पर हम लोग सल्तनत कालीन साहित्य पढ़ते हैं, मुगल कालीन साहित्य पढ़ते हैं। मुगल कालीन में भी अगर हम लोग बात करें अकबर के समय का, जहांगीर के समय का, औरंगजेब के समय का, ओवरऑल अगर हम लोग बात करें बहुत व्यापक स्तर पर साहित्य वाला हम लोग सेक्शन यहाँ पर करते हैं। ठीक है, तो ये सारे के सारे सेक्शन आप लोग ध्यान में रखेंगे और ये सेक्शन जो है आपको परेशान नहीं करेगा। हाँ, बस आपको थोड़ा सा एक स्थान से दूसरे स्थान जाना पड़ेगा या फिर चीजों को कंपाइल करना पड़ेगा। यहां पर ये वाला जो सेक्शन है ये है पर्व एवं उत्सव। ये पर्व एवं उत्सव है, ये कल्चर का पार्ट है। क्या कल्चर का पार्ट है? तो कल्चर के अंतर्गत हाँ ये आप लोगों को मटेरियल के स्तर पर कोई दिक्कत नहीं होगी। मटेरियल के स्तर पर अगर हम लोग बात करें, ये पैटर्न आपका किसी न किसी रूप में चलता है। विशेष रूप से अगर मैं कहूँ अदर अदर बोर्ड्स के जो आयोग के द्वारा एग्जाम कंडक्ट होते हैं, उन एग्जाम्स में आपको पर्व एवं उत्सव जैसे शब्द मिल जाते हैं, टॉपिक्स आपको मिल जाते हैं। उत्सव का और पर्व का मतलब होता है जितने भी त्यौहार मनाए जाते हैं, जो क्षेत्रीय उत्सव होते हैं, वो सारे के सारे सेक्शन आप लोगों को यहाँ पर मिल जाते हैं। जैसे ओणम की बात करें तो वो भी एक प्रकार का क्या है, पर्व और उत्सव की श्रेणी में आता है। ठीक है, तो ये पॉइंट आप लोगों को मिल जाएगा, बहुत आसानी से मिल जाएगा। और अगर मैं आप लोगों से कहूं जो यूपीएससी का सिलेबस है, उस यूपीएससी के सिलेबस में आप लोगों को ये पूरे के पूरे टॉपिक आर्ट्स एंड कल्चर के रूप में मिल जाएंगे, बहुत आसानी से मिल जाएंगे। ठीक है, चलिए बस ये है कि हो सकता है यहाँ पर मध्य प्रदेश है, मध्य प्रदेश में वो डेप्थ नहीं हो, लेकिन मिल जाएंगे आपको आसानी से।
फिर यहाँ से हम लोग बढ़ते हैं आगे, फिर पूरे के पूरे सेक्शन, बाकी तो सारी की सारी परंपरागत चीजें हैं। यहाँ से जब हम लोग आगे बढ़ेंगे तो फिर यहाँ पर एक सेक्शन आता है मध्य प्रदेश के प्रमुख धार्मिक, सांस्कृतिक एवं पुरातात्विक पर्यटन स्थल। अगर मैं आपसे कहूँ और यहाँ पर लिखा है मध्य प्रदेश में विश्व धरोहर स्थल। अब अगर आप लोग देखोगे यहाँ पर सांस्कृतिक एवं पुरातात्विक पर्यटन स्थल, तो जब कभी भी हम लोग मध्य प्रदेश में पर्यटन की बात करते हैं, किसकी बात करते हैं? पर्यटन की बात करते हैं, तो पूरे के पूरे पर्यटन को हम लोग ऑलरेडी दो तीन सेक्शन में बांटकर ही पढ़ते थे, चाहे वो सांस्कृतिक एवं पुरातात्विक हो, चाहे वो धार्मिक हो, चाहे वो ऐतिहासिक हो। बस फर्क इतना है कि यहाँ पर अलग से यहाँ पर मेंशन कर दिया गया है। लेकिन जहां तक मैं जानता हूं और जहां तक हमारा संबंध है कि पर्यटन में हम पर्यटन को कई भागों में बांटकर ऑलरेडी पढ़ते हैं। ठीक है, तो अक्सर आप लोगों ने देखा होगा कि हम डिवीजन करते हैं प्राकृतिक पर्यटन के रूप में, फिर हम लोग ऐतिहासिक पर्यटन के रूप में, या फिर उसे सांस्कृतिक एवं ऐतिहासिक के रूप में, फिर हम लोग धार्मिक पर्यटन के रूप में। तो ये सारे के सारे सेक्शन सामान्य रूप से जो टीचर होता है वो पढ़ाता ही है, और मेंस में तो विशेष रूप से बच्चे इस सेक्शन को पढ़ते ही हैं। चलिए, और प्री में भी हम लोग सामान्य रूप से कोई भी टीचर होगा तो सेक्शन को बांटकर ही पढ़ाएगा ताकि बच्चों को आसानी से समझ में आ जाए। फिर उसके बाद अगर हम लोग बात करते हैं यहाँ पर मध्य प्रदेश में विश्व धरोहर स्थल, ये भी जब लोग पर्यटन की बात करते हैं या फिर किसी आ, पर्यटन की बात करते हैं, उस पर्यटन में हम लोग मेंशन करते हैं कि जो ये पर्यटन है ये विश्व धरोहर स्थल है या नहीं। विश्व धरोहर स्थल का मतलब यूनेस्को की विश्व धरोहर सूची में शामिल होना, यही क्या है, विश्व धरोहर स्थल है। अब जैसे अगर हम लोग बात करें सांची की बात करें, कोई भी टीचर, मुझे नहीं लगता कि अगर कोई भी टीचर सांची पढ़ाता होगा तो ये बिल्कुल ना बताता हो कि विश्व धरोहर यूनेस्को की विश्व धरोहर सूची में या स्थल में शामिल है। तो इस तरीके से अगर मैं कहूं मध्य प्रदेश में आप लोग गिन लोगे, दो चार जगह आपको मिल जाएंगी, और उन दो, दो चार जगह का मतलब, दो चार का मतलब समझ रहे हो, एक अनुमान की मैं बात कर रहा हूं। तो यहां पर आप लोगों को विश्व धरोहर स्थल मिल जाएंगे। तो कुल मिला के ये वाला जो टॉपिक है ये मेंशन है अलग, ये बात सही है, लेकिन इसका कंटेंट आपके पास है और बहुत आसानी से उपलब्ध है। ठीक, फिर उसके बाद यहां पर हम लोग बात करें भारत का भूगोल है। भारत के भूगोल में ठीक है ये सारी की सारी चीजें, वैसे अगर मैं आप लोगों से कहूं भारत आयोग को विश्व जैसे शब्द से ना बहुत नफरत टाइप की है। जैसे अगर मैं कहूं कुछ समय पहले सिलेबस में चेंज हुआ था तो विश्व का इतिहास हटा था, और फिर अब अगर मैं आपसे कहूं अब सिलेबस में चेंज हुआ है तो विश्व का भूगोल हटा है। तो ठीक है, तो जो कुछ भी है, आयोग का जो भी पैटर्न हो, आयोग का जो भी मानना हो इस संदर्भ में, मुझे उससे ज्यादा मतलब नहीं है। लेकिन हाँ, हमारा इस बात से मतलब है और हम कंसर्न भी हैं कि जो भी सिलेबस में है, जो भी ऐड हुआ है, जो भी चेंज हुआ है, उस पर हम काम करें और आपको मैटर उपलब्ध कराएँ। चलिए, तो ये आप लोगों का विश्व का भूगोल का सेक्शन है। फिर यहाँ विश्व का भूगोल तो हट ही गया, इस पर ध्यान ही नहीं देना। भारत का भूगोल है। भारत के भूगोल में अगर हम लोग बात करें सामान्य रूप से, पहले हो सकता है लिखा रहता होगा भारत की जलवायु, भारत की जलवायु की विशेषताएं, लेकिन या फिर हम लोग तो यहाँ पर आपका स्पेशल मेंशन है, यहाँ पर है अल्लीनो, कुछ लोग इसे अल्लीनो कहते हैं, कुछ लोग इसे एल्लीनो कहते हैं। यहाँ पर एक सेक्शन है लालीना, यहाँ पर है दक्षिणी दोलन, पश्चिमी विक्षोभ, जलवायु परिवर्तन के परिणाम। हाँ, जगह लिखने के स्तर पर ये सबके सब नए हैं। जैसे अगर हम लोग बात करें, यहाँ पर एलिनो, लालीना पढ़ते हैं, यहाँ पर मेंशन है। हाँ, यहाँ पर अगर हम लोग बात करें जो दक्षिणी दोलन है, दक्षिणी दोलन पर सामान्य रूप से हम लोग ध्यान नहीं देते हैं क्योंकि इतना डेप्थ में पूछा नहीं जाता था, लेकिन मटेरियल के स्तर पर कोई दिक्कत नहीं है। और अगर हम लोग बात करें जो बच्चे सामान्य रूप से यूपीएससी की तैयारी करते हैं या फिर जो बच्चे यूपीएससी या फिर किसी अन्य आयोग के एग्जाम की तैयारी करते हैं, वो अनिवार्य रूप से दक्षिणी दोलन, पश्चिमी विक्षोभ जैसे संदर्भों को पढ़ते हैं और बहुत आसानी से पढ़ते हैं यहाँ पर। ठीक है, ठीक है, तो ये सारे के सारे सेक्शन, तो यहाँ पर आपके लिए अगर मैं कहूँ मध्य प्रदेश के लोग ये वाला सेक्शन तो पढ़ते हैं और मध्य प्रदेश का मुझे ऐसा लगता है कि ये फेवरेट सेक्शन था। एलिनो और लालीना जलवायु में एक जेट स्ट्रीम भी हुआ करता था, अब जेट स्ट्रीम यहाँ पर मेंशन नहीं है, लेकिन मुझे ऐसा लगता है कि अगर जलवायु घटनाओं में यहाँ पर जेट स्ट्रीम नहीं है, इसका मतलब ये कि मध्य प्रदेश की जलवायु को समझने में, मध्य प्रदेश का मानसून समझने में आपको पूरी की पूरी दिक्कत होने वाली है। ठीक है, तो यहाँ पर ये तो फेवरेट क्वेश्चन हुआ करता था मध्य प्रदेश का, जब मेंशन रहा हो ना रहा हो कोई बात की बात नहीं। यहाँ पर अगर हम लोग बात करें दक्षिणी दोलन है, यहाँ पर मेंशन नया है, मैंने कहा मैटर की दिक्कत नहीं है, ना तो मैटर की दिक्कत यहाँ, ना तो मैटर की दिक्कत यहाँ। ठीक है, यहाँ पर एक सेक्शन आप लोगों का आ रहा है जलवायु परिवर्तन के परिणाम। जलवायु परिवर्तन के परिणाम की अगर हम लोग बात करें, ये पूरा का पूरा जो सेक्शन था जलवायु परिवर्तन का, पहले मेंस में भी बहुत सारा था, मेंस में बहुत सारा था। फिर अगर हम लोग बात करें, एक टॉपिक है जलवायु परिवर्तन, जलवायु परिवर्तन करंट का टॉपिक है, हर रोज नए नए सम्मेलन होते रहते हैं। जैसे अगर हम लोगों ने देखा होगा आईपीसीसी का नाम सुना होगा, यूएनएफसीसी का नाम सुना होगा, फिर ऐसे समझौते होते हैं, पेरिस समझौता हो गया, क्योटो प्रोटोकॉल हो गया, इन सब का प्रत्यक्ष अप्रत्यक्ष रूप से किससे संबंध है? जलवायु परिवर्तन से। और जलवायु परिवर्तन यहाँ पर तो चुपचाप लिखा है जलवायु परिवर्तन के परिणाम, मुझे तो ऐसा लगता है कि इस संदर्भ में आपको जलवायु परिवर्तन पढ़ना चाहिए, चाहे वो जलवायु परिवर्तन के कारण हो, या जलवायु परिवर्तन की परिभाषा हो, चाहे अगर हम लोग बात करें जलवायु परिवर्तन का क्षेत्र हो या जलवायु परिवर्तन का की वर्तमान स्थिति हो, और या फिर उसका क्या हो, परिणाम। तो सीधी सी बात है, तो ये जलवायु परिवर्तन का टॉपिक ना एक बहुत कॉमन टॉपिक है और बहुत व्यापक टॉपिक है, ठीक है ना। तो अगर हम लोग बात करें निबंध में भी हम लोग जलवायु परिवर्तन पढ़ते हैं, ज्योग्राफी में भी हम लोग जलवायु परिवर्तन पढ़ते हैं, ठीक है। तो ये आप लोगों का सेक्शन है, तो जो लोग currentaffairs पढ़ते हैं उनके लिए कोई बहुत बड़ी बात नहीं है, ठीक है। और मेंस में तो पहले से था, अब प्री में रख दिया गया इसको, ठीक है। चल यहाँ से आगे हम लोग बात करते हैं, ध्यान रखना कुछ लोग परेशान होते हैं अक्सर अगर हम लोग बात करें वैश्विक तापन से, तो यहाँ पर जो जलवायु परिवर्तन, कुछ लोग सोचेंगे कि जलवायु परिवर्तन लिखा है, वैश्विक तापन नहीं लिखा है, तो मैं आपको स्पष्ट करना चाहता हूँ कि जलवायु परिवर्तन और वैश्विक तापन दोनों मोर और लेस एक ही है, कंटेंट मोर और लेस दोनों का सेम रहता है, ठीक है। चलिए अब जैसे अगर मैं कहूँ ये जलवायु परिवर्तन है, जलवायु परिवर्तन का मतलब होता है जलवायु की जो वर्तमान स्थिति उसमें परिवर्तन हो जाना, और वो परिवर्तन किसके वजह से हो रहा है, तापमान में वृद्धि के कारण, ठीक है। चलिए यहाँ से आगे हम लोग बढ़ेंगे तो अगला सेक्शन आता है, यहाँ पर बात आ रही है प्रमुख देना, प्रमुख फसलें, खाद्य सुरक्षा, हरित क्रांति, दूसरी हरित क्रांति की रणनीतियां। ये फिर से वही कहानी है। अगर मैं आपसे कहूं कोई भी व्यक्ति होगा अगर वो जिसका जो ज्योग्राफी पढ़ता होगा, विशेष रूप से अन्य, अ, आयोग से संबंधित जितने भी एग्जाम होंगे वहां पर खाद्य सुरक्षा, हरित क्रांति, दूसरी हरित क्रांति, इन सारे के सारे संदर्भों में व्यापक स्तर पर पढ़ता है। यहां पर मैं फिर से कहना चाहता हूं, हाँ, एमपीपीएससी के सिलेबस में ये बातें नहीं है, लेकिन फिर से मैं वही बात बोलूंगा कि यहाँ के लिए ना तो मैटर की कमी है, ना ही अगर आपको कहूं ऑथेंटिक मैटर की कमी है, चीजें सारी की सारी आपके पास उपलब्ध है। अगर, अगर मैं आप लोगों से कहूं ज्योग्राफी की कोई भी किताब आप लोग देखोगे, ज्योग्राफी का कोई भी विषय होगा, वहां पर आपको आसानी से प्रमुख फसलें भी मिल जाएंगी। खाद्य सुरक्षा तो करंट का टॉपिक भी है, तो करंट के टॉपिक में अब आपको मिल जाएंगी। यहाँ पर हरित क्रांति, हरित क्रांति तो बहुत परंपरागत फैक्ट है, ये आपको इकोनॉमी में भी मिलेगा। इकोनॉमी के साथ साथ अगर मैं आप लोगों से कहूँ भूगोल में भी मिल जाएगा, तो ऐसा टॉपिक है, वही हाल इसका है। तो आप लोग ना इकोनॉमी का कोई भी सोर्स होगा वहां से इसे ले सकते हो, आपको भूगोल का कोई टॉपिक होगा वहां से आप लोग आसानी से ले सकते हो। तो स्रोत के स्तर पर यहाँ पर कोई कमी नहीं है फिर से, लेकिन बस ये है कि सिलेबस में नए तरीके से मेंशन है। और मैं आपको बताऊं, मुझे नहीं लगता कि कोई भी ज्योग्राफी का विषय होगा और ज्योग्राफी का टीचर होगा और अगर वो फसलों का सेक्शन होगा तो सामान्य रूप से वो फसलें पढ़ाता ही होगा। ज्योग्राफी में फसलें अनिवार्य रूप से लोग पढ़ते भी हैं, जिसको हम लोग यहाँ पर प्रमुख फसलें हैं वहां पर कृषि का टॉपिक होता है, या फिर कृषि का टॉपिक नहीं तो कुछ लोग उसको इकोनॉमिक ज्योग्राफी बोलते होंगे, बस ऐसा है। तो बाकी यहाँ पर कुछ ना कुछ हम लोग पढ़ते ही होंगे। चलिए यहाँ से ये सारी की सारी चीजें, तो स्रोत के स्तर पर कोई कमी नहीं। फिर लिखा है भारत में प्राकृतिक खतरे, आपदाएं, भारत के में प्रमुख चक्रवात। अब जैसे अगर हम लोग बात करें, ये भी भारत में प्राकृतिक खतरे एवं आपदाएं, ये पूरा का पूरा टॉपिक अगर मैं कहूं आपदा प्रबंधन का है। आपदा प्रबंधन पहले से भी सिलेबस में था, आपदा प्रबंधन हम लोग पढ़ते रहे। तो चाहे मैं आकार के नोट्स की बात करूं, चाहे कहीं अन्य जगह से अगर आपके पास कोई स्रोत होगा तो वहां पर आप लोगों को आपदा प्रबंधन आसानी से मिल जाएगा। आपदा प्रबंधन है, बस जगह आपकी यहाँ पर क्या हो गई है, बदल गई। चलिए यहाँ से अगर हम लोग बात करें तो भारत में प्राकृतिक खतरे एवं आपदाएं, वही आपदाएं, चाहे अगर मैं कहूं चक्रवात की बात हो, चाहे ज्वालामुखी की बात हो, चाहे भूकंप की बात हो, ये सारी की सारी क्या कहलाती हैं, प्राकृतिक आपदाएं। और मुझे ऐसा लगता है कि मेंस में तो प्राकृतिक आपदाओं का पूरा का पूरा एक टॉपिक ही है। तो इतना सारा मैटर आपके पास उपलब्ध है कहां पर, भारत में प्राकृतिक खतरे एवं आपदाएं। तो आपको ना यहां पर भी परेशान होने की जरूरत नहीं है, ठीक है। चलिए यहां पर एक सेक्शन आपके पास है, यहां पर भारत में प्रमुख चक्रवात। हाँ, ये बात है कि सामान्य रूप से अगर मैं कहूं, ये आप लोग नोट्स में देखोगे, मेंस के नोट्स में देखोगे तो ये भी आप लोगों को मिल जाएगा भारत में प्रमुख चक्रवात। भारत में प्रमुख चक्रवात का मतलब होता है भारत में जो चक्रवात आते हैं, सामान्य रूप से उष्णकटिबंधीय चक्रवात होते हैं, तो उष्णकटिबंधीय चक्रवातों के नाम होते हैं और वो नाम होते हैं और किसी न किसी विशेष राज्य से उनका संबंध होता है, क्योंकि जैसे कोई चक्रवात आया उसका प्रभाव ज्यादा पश्चिम बंगाल में रहा, उड़ीसा में रहा, आंध्र प्रदेश में रहा, तमिलनाडु में रहा, कभी-कभी गुजरात जैसे राज्यों में भी हो जाता है। लेकिन तो यहाँ पर आप लोगों के पास क्या है, ये वाला जो सेक्शन है ये आपको उपलब्ध है। हाँ, ये बात सही है कि यहाँ पर मेंशन नहीं था, अलग से वो मेंशन कर दिया गया है। तो स्रोत के स्तर पर यहाँ पर भी कोई कमी नहीं है। और मैं आपको स्रोत सारे के सारे स्रोत बता रहा हूं, तो जहां पर मैं नोट्स की बात कर रहा हूं इसका मतलब ये कि वो सारे के सारे टॉपिक आपको आकार के नोट्स में आसानी से मिल जाएंगे। बस फर्क यहाँ कि पहले हम लोग उसको डिटेल में मेंस से पढ़ते रहे होंगे, हो सकता है वो टॉपिक आपको प्री में मिल गया। ठीक है, चलिए यहां से जब हम लोग बढ़ेंगे आगे तो फिर एक सेक्शन आता है जनसंख्या वृद्धि, ध्यान सुनना, वितरण, घनत्व, ग्रामीण एवं नगरीय प्रवास। ये पूरा का पूरा टॉपिक फिर से वही कहानी है। मैंने कहा मैटर की यहां पर फिर से कमी नहीं है। और अगर मैं आपसे कहूं, अगर आप लोग पुराने सिलेबस का, मेंस का, भूगोल का सेक्शन देखोगे तो पूरी की पूरी चीज ऐसी लिखी हुई है और मुझे जिसका मतलब यहाँ पर भी आपको मैटर की कमी नहीं मिलेगी। ये वाला जो टॉपिक है मुझे ऐसा लगता है कि कुछ संदर्भों में ना रिपीटेड है, बार-बार इसकी क्या हुई है, पुनरावृत्ति हुई है, रिपीटेड टॉपिक है। जैसे अगर हम लोग बात करें जनसंख्या वृद्धि, वितरण, घनत्व, ग्रामीण एवं नगरीय प्रवास, ये आप लोगों को इसी संदर्भ में मिलता जुलता मुझे ऐसा लगता है कि देख लीजिए यहाँ पर भी दिख गया, मध्य प्रदेश के भूगोल में आपको दिख गया, ठीक है ना। इसी तरीके से ये आपको पहले भी मेंस का भूगोल था जो उसमें पूरा का पूरा सेक्शन एज इट इज था, तो मैटर का इश्यू फिर से यहाँ पर नहीं। अब इसमें से जो सामान्य सी बात है, अगर हम लोग बात करें ये जनसंख्या वृद्धि वाला जो टॉपिक है, ये वाला सेक्शन, चाहे जनसंख्या वितरण है चाहे घनत्व है, ये बात सही है कि हम लोग जब जनगणना पढ़ते हैं, जनगणना है 2011 की जनगणना है, तो 2011 की जनगणना के अनुसार सामान्य रूप से हम इनके तथ्यों के बारे में जानते हैं। पहले हम लोग पढ़ते थे जैसे जनगणना हुई, उस जनगणना के अनुसार सबसे अधिक घनत्व वाले राज्य कौन से हैं, न्यूनतम घनत्व वाले राज्य क्या हैं, जनसंख्या वृद्धि दर कितनी हुई, कितने प्रतिशत वृद्धि हुई, कहाँ पर कितनी आबादी, यहाँ पर कितनी आबादी, ये सारी की सारी चीजें हम लोग पढ़ते थे। लेकिन वहाँ पर जो सामान्य रूप से हम लोग फैक्ट पढ़ते थे वो सारे के सारे फैक्ट संख्यात्मक हुआ करते थे और प्री का प्रश्न ऐसे ही पूछा जाता है, ठीक है। अदरवाइज अगर मैं कहूँ इन सारे के सारे जो टॉपिक है इसका जो नेचर है ना वो मेंस वाला है, लेकिन दिया कहाँ पर है, प्री में, तो कंटेंट तो वही रहेगा, बस ये कि उसको पढ़ने का तरीका बदल जाएगा, ठीक है। तो मैटर की कोई कमी नहीं। हाँ, ये वाला तो सेक्शन है ग्रामीण और नगरीय प्रवास का, ये तो पूरा का पूरा अगर मैं आप लोगों से कहूं ये मेंस का टॉपिक होना चाहिए था, लेकिन ठीक है कहां पर दिया हुआ है, मेंस प्री में दिया है, तो प-, यहां पर भी पढ़ेंगे। कंटेंट और का इशू यहां पर भी नहीं है और बिल्कुल आपको परेशान नहीं होना है। चलिए यहां से अगर हम लोग बात करें, यहां पर है जनसंख्या वृद्धि, वितरण एवं घनत्व और फिर नगरीकरण। यहां पर आप लोग देख लीजिए इतना तो सारा का सारा सेक्शन है। यहां पर आपका एक सेक्शन है नगरीकरण और यहां पर था ग्रामीण एवं नगरीय प्रवास। ये वाला जो सेक्शन है जनसंख्या वृद्धि वाला है, जनसंख्या वितरण है, घनत्व है। जब हम लोग मध्य प्रदेश के संदर्भ में जनगणना के टॉपिक को मध्य प्रदेश के संदर्भ में पढ़ते हैं तो ये सारी की सारी चीजें हम लोग पढ़ते हैं, ठीक है। तो इसमें ऐसा कुछ भी नहीं है। हाँ, ये अलग से दिया हुआ है नगरीकरण, ठीक है, फिर यहाँ पर दिया है घनत्व, फिर यहाँ पर दिया हुआ है वितरण, फिर यहाँ पर दिया है जनसंख्या वृद्धि, ठीक है। और अगर हम लोग बात करें ये सारे के सारे टॉपिक अगर आप लोग देखोगे तो जो मेंस है उस मेंस में के सिलेबस में पूरा का पूरा है। हाँ, ये बात है कि यहाँ पर नगरीकरण पर उतना स्पष्टीकरण के साथ मैटर नहीं है, लेकिन ये वाला जो टॉपिक है इन पर बहुत ही ढंग से मटेरियल आपके पास उपलब्ध है।
यहाँ पर भी आपको परेशान नहीं होना। ठीक है, चलिए ये सारे के सारे सेक्शन आप लोगों को यहाँ पर मिल जाएँगे। तो यहाँ से हम लोग बढ़ते हैं आगे। तो कुल मिला के अगर मैं कहूँ प्री के संदर्भ में बहुत सारे जो टॉपिक हैं उनकी जगह बदली है या फिर उनको अलग से मेंशन कर दिया गया है। अभी तक जितना सेक्शन हम लोगों ने देखा वहाँ पर आपको मैटर के स्तर पर कोई विशेष दिक्कत नहीं होने वाली है। चलिए ठीक है, तो ये अगर हम लोग बात करें, ये संविधान वाला सेक्शन आता है, भारत एवं मध्य प्रदेश की संवैधानिक व्यवस्था, तो मुझे ऐसा लगता है कि सारी की सारी चीजें यहाँ पर एज इट इज हैं। यहाँ पर बस एक बड़ा परिवर्तन हुआ है, वो परिवर्तन है राष्ट्रीय एवं प्रादेशिक संवैधानिक एवं संवैधिक आयोग एवं संस्थाएँ। ये वाला जो टॉपिक है ये आप लोगों के लिए नया है। नया किस संदर्भ में? स्थान के संदर्भ में नया। बाकी अगर मैं कहूं यहाँ पर भी जगह का परिवर्तन हुआ है, जगह परिवर्तित हुआ है, कंटेंट में परिवर्तन नहीं हुआ है। हाँ, ये बात सही है कि आप लोगों को हो गया यहाँ पर घाटा। घाटा किस संदर्भ में? घाटा इस संदर्भ में कि एक पूरी की पूरी यूनिट हुआ करती थी और यूनिट 10 में हुआ करता था ये पूरा का पूरा टॉपिक। अब यूनिट 10 में पूरा का पूरा टॉपिक हुआ करता था और यहाँ से, और मुझे ऐसा लगता है कि किसी भी यूनिट से 10 के 10 क्वेश्चन पूछे गए हों या ना पूछे गए हों, या फिर अगर मैं कहूँ हर दस, हर यूनिट से 10 क्वेश्चन पूछने का जो एक स्टैंडर्ड था उसको फॉलो किया गया हो या ना किया गया हो, लेकिन आयोग वाला जो टॉपिक था यहाँ से मुझे ऐसा लगता है कि 10 के 10 वाला कॉन्सेप्ट यहाँ पर फॉलो किया गया था। और मुझे ऐसा लगता है कि सामान्य रूप से अगर मैं कहूँ अपवाद स्वरूप छोड़ दो, कुछ बच्चों की मैं बात नहीं कर रहा हूँ, सामान्य रूप से जो सिंसियर बच्चे हैं जो मेंस लिख रहे होते हैं वो यहाँ पर 10 में से 8 9, कुछ लोगों की तो 10 के 10 सही होते थे। तो ये आप लोगों का एक स्कोरिंग एरिया हुआ करता था क्योंकि एक यूनिट में था। अब अगर हम लोग बात करें यहाँ पर देना, यहाँ पर ये आप लोगों का पॉलिटी का एक सेक्शन हो गया है, पॉलिटी की एक, पॉलिटी का एक हिस्सा हो चुका है। तो कुल मिला के जैसे अगर मैं आप लोगों से कहूं, मान लीजिए यहाँ पर 10 क्वेश्चंस आते हैं तो उन 10 क्वेश्चंस में से एक आध क्वेश्चन हुआ करेगा ये वाला, ठीक है। अब जैसे मैंने आप लोगों से कहा, यहाँ पर एक सेक्शन मैंने आप अभी शब्द इस्तेमाल किया, वो है कि हर यूनिट से 10 आने का, हर यूनिट से 10 आने का जो कॉन्सेप्ट है वो अभी कहीं पर लिखित में नहीं है, लेकिन ठीक है, जो पैटर्न है, जो जिस चीजें को सिलेबस का जो कैटेगराइजेशन किया गया है, जैसा उसका पैटर्न शो हो रहा है, उस हिसाब से ऐसा लगता है कि हाँ कहीं पर मेंशन नहीं है अभी, लेकिन ऐसा होना चाहिए, उसी हिसाब से मैं यहाँ पर बात कर रहा हूँ। रीजन क्या है कि आपका जितना भी सिलेबस है, जो कुछ भी है, वो पहले जैसा ही डिवाइड है, उसमें ज्यादा कोई अंतर नहीं है। वैसे ही पार्ट में बटा हुआ है, वैसे खंडों में बटा हुआ है, वैसे यूनिटों में बटा हुआ है, तो सारी की सारी चीजें पहले जैसी हुई हैं। और मुझे ऐसा लगता है कि एक बार आयोग का फिर से कोई पैटर्न आएगा, एक नोटिफिकेशन आएगा जिसमें हो सकता है वो कॉपी का एक प्रोफार्मा या फिर एक प्रारूप प्रस्तुत करे आपके सामने, फिर शब्दों का क्या हो हाल होगा, शब्द कितनी शब्द सीमा होगी उसके बारे में भी शायद अलग से फिर दे। बाकी अभी तो मेंशन है, कुछ चीजें मेंशन है, कुछ चीजें मेंशन नहीं है। फिर अगर मैं कहूँ एग्जाम का पूरा का पूरा पैटर्न हर यूनिट से कितना आएगा नहीं आएगा, उसका भी एक एग्जाम के पहले एक बनना चाहिए, फिर जैसे आयोग की मर्जी। यहाँ से हम लोग बात करते हैं, लिखा है यहाँ पर, फिर एक पॉइंट यहाँ पर लिखा है मध्य प्रदेश में सुशासन। मध्य प्रदेश में सुशासन, ये अगर मैं आप लोगों से कहूँ, इसके लिए आपको थोड़ा सा कंटेंट ढूंढना पड़ेगा। थोड़ा सा कंटेंट ढूंढना पड़ेगा मतलब ये कि यहाँ पर सुशासन है, ये शब्द आप लोगों के लिए एकदम से पहली बार इस्तेमाल हुआ है। और अगर मैं आपसे कहूँ कि ये वाला जो कॉन्सेप्ट है सुशासन का, जब से तैयारी एपीएससी को हमने जाना है तब से मध्य प्रदेश में सुशासन जैसा शब्द कहीं पर विशेष रूप से नहीं दिखा था। ठीक है, चलिए तो यहाँ पर ये आप लोगों को मध्य प्रदेश में सुशासन देखना है। सुशासन अगर आप लोग ध्यान रखना, आप लोग यहाँ पर अगर सुशासन की अगर हम लोग बात करें तो इस सुशासन को आप लोग ना भारत के संदर्भ में जोड़कर पढ़ोगे तो कंटेंट पूरा तैयार हो जाएगा। ठीक है, सुशासन का मतलब सुशासन को सुनिश्चित करने वाली कौन-कौन सी एजेंसियां हैं, या वहां कैसे सुशासन स्थापित किया जा सकता है, सुशासन क्या है, ये सारी की सारी चीजें आप लोग यहाँ पर पढ़ोगे। लेकिन अगर मुझसे पूछो तो ये भी टॉपिक आपका मेंस के ज्यादा करीब है, तो इसकी जगह, इसकी जगह मेंस में होनी चाहिए थी, लेकिन ठीक है प्री में आ गया है। तो हम लोग तो आयोग के हिसाब से अपनी तैयारी करते हैं, उसी हिसाब से हम अपनी रणनीतियां बनाते हैं। तो अगर ऐसा आयोग ने लिखा है तो हमको अपनी रणनीतियां बनानी पड़ेंगी और अपने उद्देश्यों में और अपने कार्यों में परिवर्तन भी करना पड़ेगा। चलिए बढ़ते हैं यहाँ से आगे। फिर है यहाँ पर मध्य प्रदेश की अर्थ, भारत एवं मध्य प्रदेश की अर्थव्यवस्था। तो ये पूरा का पूरा मुझे ऐसा लगता है पूरा लाल ही लाल है, लाल ही लाल है का इसका <laughs> मतलब ये कि यहाँ पर आपको बहुत सारे टॉपिक एकदम से नए दिख रहे हैं, नए दिख रहे हैं। जैसे अगर मैं कहूँ भारतीय अर्थव्यवस्था में मध्य प्रदेश की वर्तमान स्थिति, मध्य प्रदेश की जनसंख्या एवं मानवीय संसाधनों का विकास, शिक्षा, स्वास्थ्य एवं कौशल, सतत विकास के प्राप्त लक्ष्यों में मध्य प्रदेश की प्रगति। फिर है यहाँ पर ये अधोसंरचना का विकास, ये छोटे लघु मध्यम लघु उद्योग वाला सेक्शन है, आत्मनिर्भर मध्य प्रदेश, एक जिला एक उत्पाद, है ना, बौद्धिक संपदा अधिकार, ये सारे के सारे सेक्शन जो है ना ये आपके करंट के टॉपिक है, करंट के टॉपिक है। ध्यान से सुनना आप लोग, मतलब करंट का मतलब होता है यहाँ पर इकोनॉमी के करंट के साथ बहुत सारी चीजें आपकी बनेंगी। जैसे ये सारी की सारी ये तो योजना ही चल रही है, क्या योजना चल रही है? आत्मनिर्भर भारत है तो आत्मनिर्भर मध्य प्रदेश हो गया। अब यहाँ पर यह है मध्य प्रदेश में बौद्धिक संपदा अधिकार, सामान्य रूप से हम लोग बौद्धिक संपदा अधिकार पढ़ते हैं भारत के संदर्भ में, इकोनॉमी में पढ़ते थे, बस ये की जगह इसकी यहाँ पर बदल गई, कहाँ पर? मध्य प्रदेश के संदर्भ। तो ये पूरा का पूरा टॉपिक ध्यान रखना, ये पूरा का पूरा टॉपिक है, इसमें आपको ना चीजें बड़ी आसानी से नहीं मिलेंगी। नहीं मिलेंगी का मतलब ये होगा कि यहाँ पर आपको करंट का सहारा लेना पड़ेगा, करंट के साथ अपनी चीजों को तैयार करना पड़ेगा। और इस संदर्भ में हम अगर कहें आपसे कि हमें भी यहाँ पर मैटर को और बेहतर तरीके से तैयार करना होगा, ठीक है। तो ये वाले सेक्शन में आपको थोड़ा सा करंट का सहारा लेकर तैयार करना होगा, जिन लोगों को अपने स्तर पर तैयारी करनी है उनके लिए। हाँ, बस ये है कि जितने भी यहाँ पर टॉपिक हैं इनको पढ़ने का जो सबसे बेहतर तरीका है, आपको कॉन्सेप्ट मिलेंगे, ध्यान सुनना, कॉन्सेप्ट आप लोग भारत से लो और उस कॉन्सेप्ट को मध्य प्रदेश के स्तर पर अप्लाई करो, और तो आपके ये सारे के सारे सेक्शन बहुत बेहतर तरीके से तैयार हो जाएँगे। क्योंकि कॉन्सेप्ट जो होगा चाहे भारत के संदर्भ में हो चाहे मध्य प्रदेश के संदर्भ में हो, वही का वही रहेगा। बस हाँ, उदाहरण की मैं बात करूँ, स्थिति की मैं बात करूँ, वो सारे के सारे उदाहरण जो होंगे या फिर जो स्थितियाँ होंगी या फिर जो आ, स्थान होंगे वो सब कहाँ के हो जाएँगे? मध्य प्रदेश के हो जाएँगे। ठीक है, चलिए यहाँ पर हम लोग बढ़ते हैं आगे। अब जैसे अगर मैं बात करूँ सतत विकास लक्ष्यों में मध्य प्रदेश की प्रगति, अगर आपको सतत विकास लक्ष्य नहीं पता है तो फिर मध्य प्रदेश की प्रगति क्या देखोगे? तो पहले आपको सतत विकास लक्ष्य पता होना चाहिए। इस सतत विकास लक्ष्य के विश्व में भारत के संदर्भ में सतत विकास क्या है, उसके क्या लक्ष्य है, और उन्हीं लक्ष्यों को आप लोग जोड़ दीजिए कहां पर? मध्य प्रदेश से, कि जो ये लक्ष्य है इन लक्ष्यों में मध्य प्रदेश की स्थिति क्या है, मध्य प्रदेश पहले कैसा था अभी कैसा है, यही कहलाएगी क्या? प्रगति। बस चलिए यहाँ पर इसी तरीके से आप लोग सारी की सारी चीजें तैयार करोगे। यहाँ पर लिखा है भारत की विदेश व्यापार नीतियां एवं जी ट्वेंटी सार्क तथा आसियान। ये अगर मैं आप लोगों से कहूं जी ट्वेंटी की तो बैठक हमेशा होती रहती है, यहाँ पर सार्क संस्था है, आसियान, तो ये तो दो ट्रेडिशनल पार्ट है, ये आपको हर जगह मिल जाएंगे, आकार के नोट्स मिल जाएंगे, कोई रेफरेंस बुक देखोगे इकोनॉमी की वहां पर मिल जाएगी। ये तो करंट का टॉपिक है। और यहाँ पर अगर मैं कहूँ भारत की विदेश व्यापार नीति, ये भी आप किसी भी इकोनॉमी की करंट की नीति वो बुक देखोगे, रेफरेंस बुक, वहां पर मिल जाएगी। आकार के नोट्स में भी आपको बहुत सारी चीजें मिल जाएंगी। हाँ, लेकिन यहाँ पर लिखा है भारत की विदेश व्यापार नीतियां, इसके लिए आपको करंट के साथ हमेशा जुड़ा रहना पड़ेगा। तो अगर मैं आपसे कहूं ये पूरा का पूरा जितना भी टॉपिक है ये करंट पर आधारित है।
ठीक है, तो ये आप लोगों का सेक्शन रहे। चलिए चलते हैं, यहाँ से हम लोग आगे। फिर है विज्ञान, पर्यावरण एवं स्वास्थ्य वाला सेक्शन। यहाँ पर आपका कुपोषण जुड़ा हुआ है, अनुवांशिक रोग, सिकल सेल एनीमिया, कारण प्रभाव निदान एवं कार्यक्रम। फिर है स्वास्थ्य नीति एवं कार्यक्रम, यहाँ पर संक्रामक रोग है। यहाँ पर अगर हम लोग बात करें रोकथाम, स्वास्थ्य सूचकांक, कुछ पॉइंट्स तो अगर मैं आप लोगों से कहूँ जैसे संक्रामक, असंक्रामक रोग, कुछ तो यहाँ पर आपके मेंस से आ गए। क्या है? मेंस से आ गए। यहाँ पर देख लीजिए, यहाँ पर लिखा सतत विकास की अवधारणा और यहाँ पर लिखा है, यहाँ पर है एस डी जी। ये एस डी जी अगर हम लोग बात करें वही है सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल, सतत विकास लक्ष्य। ठीक है, ये बात ध्यान रखना। तो ये सतत विकास लक्ष्य ही है, सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल कहलाते हैं, मतलब सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल कहलाएगा। तो ये अब मैंने आपसे कहा ना, देख लीजिए ये भी सारी की सारी चीजें एक जैसी हैं। यही चीज आप लोगों ने इकोनॉमी में देखी थी, वही चीज यहाँ पर आपको मिल गई। तो कुछ चीजें यहाँ पर तो रिपीट भी आपको मिल रही। चलिए ठीक है, अब इसमें से अगर हम लोग बात करें अनुवांशिक रोग है, मैटर ढूँढने में कोई तकलीफ आपको नहीं है। सिकल सेल एनीमिया है, आपको बिल्कुल मैटर ढूँढने में कोई तकलीफ नहीं होगी, सारी की सारी चीजें आप लोग जानते हो। कुपोषण का भी मैटर बहुत आसानी से उपलब्ध है, तो कुपोषण का भी मैटर आपको आसानी से उपलब्ध है। और यहाँ पर अगर हम लोग बात करें सतत विकास की लक्ष्य और अवधारणा, इसका भी मैटर आपके पास उपलब्ध है। ठीक है, ये सारे के सारे पॉइंट्स अगर मैं आप लोगों से कहूं, आकार के मेंस के नोट्स देखोगे तो बहुत सारी चीजें मिल जाएँगी, उसमें से हाँ ये वाला सेक्शन आपको हो सकता है नहीं मिले। ठीक है, बाकी चीजें आपको आसानी से मिल जाएँगी। हाँ, ये भी आप लोगों का उतना विस्तृत और उतना ढंग से नहीं होगा जितना आप लोगों को ढंग से यहाँ पर तैयार करना है। ठीक, चलिए यहाँ से हम लोग बढ़ेंगे आगे। जब हम लोग यहाँ से बढ़ेंगे आगे तो फिर यहाँ पर है अंतरराष्ट्रीय, राष्ट्रीय एवं मध्य प्रदेश की समसामयिक घटना। जब हम लोग इसकी बात करेंगे तो यहाँ पर देख लीजिए, यहाँ पर पहले एक ट्रेडिशनल पोर्शन हुआ करता था, ट्रेडिशनल पोर्शन हुआ करता था। ये ट्रेडिशनल पोर्शन आपका हट गया, स्पोर्ट्स हुआ करता था, मध्य प्रदेश में खेल हुआ करता था। एक ट्रेडिशनल जैसे होता था, कितने खिलाड़ी हो गए, इस खेल में कितने खिलाड़ी होते हैं, बैट का वजन कितना होता है, क्रिकेट की पिच की लंबाई चौड़ाई कितनी होती है, ऐसे कभी-कभी प्रश्न पूछ लिए जाते थे वहाँ पर। तो वो सारा का सारा सेक्शन है। तो ये आप लोगों का, अगर मैं आपसे कहूं, ये है currentaffairs का। क्या है currentaffairs का? अगर अगर आप लोग पहले currentaffairs पढ़ते थे तो हो सकता है कि मैं कभी-कभी बोल देता हूं कि करंट पे ज्यादा दिमाग मत लगाओ, ट्रेडिशनल विषय को तैयार कर लो। ट्रेडिशनल विषय हमेशा काम आते हैं, बार-बार काम आते हैं। और जो करंट के क्वेश्चंस आते हैं, एक दो आते हैं, कभी तो बहुत पुराने currentaffairs जैसे हो जाते हैं, वो currentaffairs जैसे लगते नहीं है। लेकिन यहाँ पर अगर पुराने फॉर्मेट को या पुराने पैटर्न को फॉलो किया गया तो मुझे ऐसा लगता है तो यहाँ से आएँगे दस प्रश्न।
कितने आएँगे? दस प्रश्न। तो अगर दस प्रश्न आएँगे तो आपके लिए यहाँ पर करंट अफेयर्स अब डेली पढ़ना ज़रूरी है। करंट अफेयर्स पढ़ना है, डेली पढ़ने का मतलब ये होता है जैसा आपका मन करे उस हिसाब से आप किसी मैगजीन का सहारा ले सकते हो। अगर आप लोगों से मैं कहूँ मैगजीन, कुछ मैगजीन्स हैं, उन मैगजीन्स का आप लोग सहारा लो। अब मुझे ऐसा लगता है कि आप लोग कभी यहाँ से सोर्स से उस सोर्स से कुछ पढ़ लेते हो, कुछ पढ़ लेते हो। ये जो करंट अफेयर्स का टॉपिक है, इस करंट अफेयर्स के टॉपिक को ना आप लोग मेंस और प्री के हिसाब से तैयार करो। और मैं तो ये कहूँगा इसमें आप लोग एक और पॉइंट जोड़ दो, उसे हम लोग कहेंगे इंटरव्यू। क्या है? इंटरव्यू। तो ये वाला टॉपिक है। अगर कोई आप लोग रेफरेंस मैगजीन्स ले लेते हो, रेफरेंस मैगजीन ले लो जो बहुत पहले से चली आ रही हैं। अब अगर मैं आपसे कहूँ बहुत जगह बहुत सारी मैगजीन्स हैं, बहुत सारे आपके पास स्रोत होंगे, उनकी ऑथेंटिसिटी का मुझे पता नहीं है। लेकिन हाँ, जो बहुत दिनों से परंपरागत रूप से चली आ रही मैगजीन है, जिनका कंटेंट बहुत बेहतर है, उनको आप लोग फॉलो करो, फॉलो करो और उससे आपका प्री मेंस और इंटरव्यू तीन के तीनों सेक्शन होंगे। तो मुझे ऐसा लगता है कि आप मैगजीन पकड़ो नियमित रूप से, एक मैगजीन नियमित रूप से पढ़ो। तो ध्यान सुनना आप लोग, यहाँ पर मैगजीन का एक आप लोग टॉपिक चूज करो या मैगजीन चूज करो और उस मैगजीन को ढंग से पढ़ो। क्या करो आप लोग? ढंग से पढ़ो और इस डेटा का, जिसका जो डेटा होगा उस डेटा का प्री में इस्तेमाल करो, उस डेटा का मेंस में इस्तेमाल करो और उस डेटा का आप लोग इंटरव्यू में इस्तेमाल करो। तो आप लोगों के लिए आप एक अनिवार्य शर्त है, मेरी सलाह है, सलाह है और सफलता के लिए अनिवार्य शर्त है कि आपको एक कोई मैगजीन फॉलो करनी पड़ेगी और उस मैगजीन को पढ़िए। उस मैगजीन से आपका प्री का करंट अफेयर्स तैयार होगा। आपको जैसे सतत विकास है, जी ट्वेंटी है, ऐसे जो टॉपिक हैं, जलवायु परिवर्तन है, फिर अगर मैं कहूँ व्यापार नीति है, विदेश नीति है, ये सारे के सारे टॉपिक आपके उसी करंट अफेयर्स से तैयार होंगे। इकोनॉमी के बहुत सारे टॉपिक्स आप लोगों के तैयार हो जाएँगे। फिर अगर हम लोग बात करें <clears throat> निबंध का जो बहुत सारा सेक्शन है, निबंध के बहुत सारे सेक्शंस आपके तैयार हो जाएँगे। सरकार की बहुत सारी जो योजनाएँ होंगी वो योजनाएँ आपको सिस्टमेटिक मिल जाएँगी। तो मुझे ऐसा लगता है कि आप लोगों को नियमित रूप से मैगजीन का सहारा लेना चाहिए। चलिए, यहाँ पर है कंप्यूटर का आधारभूत ज्ञान। सीधी सी बात है, मुझे ऐसा लगता है लिखा है लेकिन हर कोई व्यक्ति किसी न किसी संदर्भ में पढ़ता रहा होगा। जैसे अगर मैं कहूँ सूचना एवं संचार प्रौद्योगिकी पढ़ता रहा होगा तो इसमें थोड़ा बहुत कंप्यूटर का ज्ञान आप लोगों को मिलता रहा होगा। हाँ, ये बात सही कि इसके पहले कंप्यूटर था, स्पेशली मेंशन था, हम लोग जब पढ़ते थे तो उस समय कंप्यूटर का एक सेक्शन था और कंप्यूटर हम लोग पढ़ते थे। इसी यहीं से हमने जाना था कि कीबोर्ड भी होता है, उसके पहले तो नहीं पता था। चलिए, ये सारे के सारे सेक्शन हैं आप लोगों के, ये आप लोगों के लिए नया है, ये आपके लिए बहुत आसानी से उपलब्ध हो जाएगा। तो यहाँ पर भी मटेरियल की कोई समस्या नहीं है।
चलिए, यहाँ पर है मध्य प्रदेश की जनजातियाँ, दसवीं यूनिट है, विरासत, लोक संस्कृति, लोक साहित्य, ये सारे के सारे सेक्शन आपको मिले। अब जैसे अगर मैं आपसे कहूँ, कुछ लोग बोलेंगे यहाँ पर बहुत सारे टॉपिक्स आप लोगों को मिल जाएँगे, कुछ लोग बोलेंगे जनजातियों के लिए संवैधानिक प्रावधान, ये सारे के सारे सेक्शन आपके लिखने में देख लीजिए आप लोग। यहाँ पर बहुत सारी, अगर मैं कहूँ पूरी की पूरी यूनिट नहीं है, पूरी की पूरी यूनिट नहीं है, लेकिन ये पूरी की पूरी यूनिट नहीं है, ये सारे के सारे कंटेंट आपको नोट्स में मिल जाएँगे। आप लोग देखोगे, जगह देखोगे, मैंने आपसे कहा ना बहुत सारे सेक्शंस हैं जिनकी जगह में परिवर्तन है। कोई प्री की जगह प्री से मेंस में आ गया, मेंस से प्री में आ गया, कोई पहले मध्य प्रदेश का जब हम लोग इकट्ठा कंपाइलेशन करके पढ़ते थे वहाँ पर पढ़ते थे, कहीं पर एक ट्राइब्स कोई भी मध्य प्रदेश पढ़ाता होगा तो मुझे तो नहीं लगता कि यहाँ पर ही कोई भी चीज छोड़ता होगा, एक आध दो पॉइंट्स अगर छूट जाएँ तो। वैसे अगर हम लोग बात करें, यहाँ पर संस्थान है, संग्रहालय है, प्रकाशन है, ये आप लोगों के लिए एकदम से नया है जो आपके नोट्स में अभी नहीं होगा, और अगर होगा तो उतना व्यवस्थित नहीं होगा। तो यहाँ पर आपको व्यवस्थित करना है, लेकिन ये सारी की सारी चीजें मध्य प्रदेश में लोक संस्कृति एवं लोक साहित्य, ये सारा का सारा कंटेंट आपको मिल जाएगा। तो यहाँ पर भी आपको जो मटेरियल है या फिर अगर मैं कहूँ स्रोत जो है, उस स्रोत को लेकर यहाँ पर कोई दिक्कत नहीं होने वाली। ठीक है, तो ये सारी की सारी चीजें आपके पास उपलब्ध है, तो आपको यहाँ पर भी परेशान नहीं होना है। आप आकार के नोट्स देखोगे, सारी की सारी चीजें आपको यहाँ पर मिल जाएँगी। ठीक है, अब जैसे अगर हम लोग बात करें, यहाँ पर हो सकता है लोक साहित्य आप लोगों के लिए स्पेशली अलग से मेंशन ना हो, लेकिन वो सारी की सारी चीजें आपको आसानी से उपलब्ध हो जाएँगी, या तो प्री में या फिर मेंस में। ठीक है, ये मैंने आपसे कहा ये सारी की सारी चीजें लिखी हुई हैं नई। ठीक है, अब अगर हम लोग बात करें तो संग्रहालय, जैसे अगर मैं कहूँ तुलसी संग्रहालय, तो संग्रहालय का ही हिस्सा तो है। ठीक है, चलिए यहाँ से हम लोग बढ़ते हैं आगे। यहाँ से हम लोग आगे बढ़ेंगे तो यहाँ पर ये सेक्शन आता है मुख्य परीक्षा का। मुख्य परीक्षा का हमने यहाँ पर अभी मैंने कहा पैटर्न की ज्यादा मैं बात नहीं कर रहा हूँ। यहाँ पर अभी तो जो सेक्शन है ना पूरे के पूरे वैसे ही हैं, पूरे के पूरे वैसे ही हैं। इसका मतलब ये पूरे के पूरे मतलब ये यहाँ पर कि आप लोगों को पहले की तरह यहाँ पर प्रत्येक जो प्रश्न पत्र है वो प्रश्न पत्र खंडों में विभाजित है, और यहाँ पर जो खंड है उसमें से पहला खंड किसके हिस्से में गया, इतिहास के खंड हिस्से में गया, और पहले भी ऐसा ही था, पहले भी ऐसा था, इसमें कोई दिक्कत नहीं है। अब जैसे अगर हम लोग बात करें, ये पूरा का पूरा टॉपिक है, आपके पहले पढ़ते थे, नोट्स में है, कोई दिक्कत नहीं है। मुझे ऐसा लगता है कि यहाँ पर ये रेड है तो हो सकता है यहाँ पर सल्तनत काल मेंशन हो जाए, हो गया हो, लेकिन मुझे नहीं लगता कि इसमें से कुछ भी आपको पढ़ने की जरूरत है या परेशान होने की जरूरत है। ये सारा का सारा मैटर आपको नोट्स में मिल जाएगा। हाँ, ये वाला जो सेक्शन है ये आप लोगों के लिए इकाई दो का जो सेक्शन है, इस इकाई दो के सेक्शन में आप लोगों को थोड़ी सी दिक्कत होगी। थोड़ी सी दिक्कत होने का मतलब क्या होता है, यहाँ पर यहाँ पर कुछ चीजें आपको एकदम से नहीं मिलेंगी।
नहीं मिलेंगी। विशेष रूप से अगर मैं कहूँ ये सारा का सारा सेक्शन है, ये नया है। अगर हम लोग बात करें तो यहाँ पर आप लोग हिंदी ग्रंथ अकादमी से, हिंदी ग्रंथ अकादमी से पढ़ सकते हो। फिर एक आप लोगों का वहां से एक मालवा का इतिहास प्रकाशित होता है, वहां से आप लोग पढ़ सकते हो। और जैसे यहाँ पर ये गर्दभिल्ल वंश है, ये आप लोगों के लिए एकदम से नया टॉपिक है, ये सामान्य रूप से नहीं मिलता। लेकिन ये वाला जो टॉपिक है, जैसे अगर हम बात करें विक्रमादित्य की गौरव गाथा है, तो विक्रमादित्य की जो गौरव गाथा है उसमें इसका क्या मिलेगा आपको, उल्लेख मिलेगा। ठीक है, बाकी सारी की सारी चीजें आप लोगों को यहाँ पर मिल जाएंगी हिंदी ग्रंथ अकादमी की पुस्तक से। ठीक है, तो हिंदी ग्रंथ अकादमी की पुस्तक है, उससे आप लोग यहाँ पर पढ़ लोगे। और फिर यहाँ पर मालवांचल का इतिहास है, मालवांचल के इतिहास में सारी की सारी चीजें, बहुत सारी चीजें आपको मिल जाएंगी। कुछ लोग तो यहाँ पर अगर हम लोग बात करें तो ये एक हिंदी ग्रंथ अकादमी, एक है मालवांचल का इतिहास, और एक आप लोगों को मिल जाएगा यहाँ पर विक्रमादित्य जो है कि उनकी गौरव गाथा। चलिए, बाकी सारी की सारी चीजें हैं वो आपका वैसे ही का वैसा चल रहा है, इसमें से और कुछ भी नहीं है। अब जैसे अगर हम लोग बात करें ब्रिटिश शासन का भारतीय अर्थव्यवस्था पर प्रभाव, ब्रिटिश उपनिवेशवाद के प्रति भारतीयों की प्रतिक्रिया, ये है कृषक जनजाति आंदोलन, ये सब हम लोग पढ़ते रहे, हमेशा पढ़ते रहे। हाँ, इसमें से मुझे ऐसा लगता है कि अगर ये 1919 और 1935 का जो अधिनियम था वो अधिनियम लगता है यहाँ से हट गया है। तो यहाँ पर सिर्फ और सिर्फ उन्हीं तथ्यों को मेंशन किया गया है, हाईलाइटेड किया गया है रेड से, जो आपके नए सिलेबस, सिलेबस में नए हैं या जिनके संदर्भ में पहले से मेंशन नहीं था। जो पुराने हट गए हैं तो हट गए, उनका ज्यादा उल्लेख यहाँ पर नहीं। चलिए यहाँ से हम लोग बढ़ते हैं आगे। फिर यहाँ पर भारतीय देखना आप लोग गणतंत्र दिवस को उदय, ये सब पहले सिलेबस में था, जगह भले बदल जाए। यहाँ लिखा है भारतीय संस्कृति विरासत मध्य प्रदेश के विशेष विशेष संदर्भ में, प्राचीन काल से आधुनिक काल विभिन्न कालों में ये साहित्य है, पर्व है, उत्सव है, वास्तुकला है, प्रमुख पक्ष, ये विश्व धरोहर स्थल एवं पर्यटन स्थल। देख लीजिए आप लोग, ये ये सारे के सारे सेक्शन आपके रिपीटेड है, है ना, इनकी पुनरावृत्ति हुई। तो मैंने आपसे कहा ना कुछ चीजें आप लोगों को मेंस में मिल जाएंगी जो वर्तमान में कहां पर पहुंच गई हैं, प्री में पहुंच गई। तो मटेरियल के स्तर पर दिक्कत नहीं है, स्थान के स्तर पर दिक्कत हो सकती है और सोच के स्तर पर, क्योंकि हर प्री का होता है एग्जाम, मेंस का एग्जाम होता है, उनका जो प्रस्तुतिकरण होता है, उनका जो प्रेजेंटेशन होता है वो अलग-अलग होता है। ठीक है, चल यहाँ पर है मध्य प्रदेश की प्रमुख रियासतें, मुझे ऐसा लगता है कि परंपरागत है, पुराना है। चलिए यहाँ पर है मध्य प्रदेश के जनजाति नायकों का संघर्ष एवं इतिहास में योगदान, राजा शंकर शाह, रघुनाथ शाह, रानी दुर्गावती, भीमाजी नायक, ये जितने भी आपको नाम यहाँ पर मिले हैं, ध्यान सुना, जितने भी नाम मिले हैं ये मेंशन है, क्या है, मेंशन है। लेकिन एक बात मैं आपको बताऊं, इन सबको हम लोग पढ़ते रहे, क्या है, पढ़ते रहे। दुनिया अगर मैं कहूं राज शंकर शाह, रघुनाथ शाह को जानती, पुरस्कार भी है, है ना, ठीक है। ये राजा थे, कब से कब शासन किए, युद्ध किए, रानी दुर्गावती को हर कोई जानता है। और अगर मैं आप लोगों से कहूं, ये 19 के बाद जो 20 से सिलेबस हुआ था उसमें भी पढ़ते थे और उसके पहले भी खूब क्वेश्चन आया करते थे। कहां से? रानी दुर्गावती से। इसमें से कोई भी पर्सनालिटी है, कोई भी पर्सनालिटी आपको पढ़नी है वो तो नोट्स में भी मिल जाएंगे, और नोट्स में अगर नहीं है या ज़्यादा डिटेल में नहीं है तो आपको कहीं से भी, कहीं से भी का मतलब ये होता है कि आप किसी भी स्रोत में आप इनको आसानी से ढूंढ सकते हो, अपना कंटेंट तैयार कर सकते हो। चलिए फिर हम लोग बात करते हैं खंडवा। खंडवा अगर हम लोग बात करें, ये आपको मिलेगा भूगोल का, ठीक है। ये भी पुराने पैटर्न में था, वही है जो पहले पेपर पहला था वो इतिहास और भूगोल में बटा था, इतिहास भूगोल में बटा हुआ है। अब बस ये कि अगर मैं आप लोगों से कहूँ लिखने के स्तर पर जो चुनौती है वो चुनौती बरकरार है वर्तमान में। मुझे अगर मुझसे कोई पूछे व्यक्तिगत स्तर पर विद्यार्थियों की समस्याओं को ध्यान में रखते हुए, तो इतिहास और भूगोल के टॉपिक्स को ना एक ही पेपर में नहीं रखने चाहिए, इनको अलग-अलग जगह रख दो। सीधी सी बात है, कहीं तो बैलेंस हो। ये दो के दोनों अगर मैं कहूँ पढ़ने के स्तर पर भी बड़े हैं और लिखने के स्तर पर भी बड़े हैं। और सबसे बड़ी बात है कि शुरुआत में वैसे भी विद्यार्थी का हाथ उतना तेजी से नहीं चलता क्योंकि पहला पेपर होता है, और यहाँ पर कंटेंट इतना ज्यादा होता है कि कभी-कभी ऐसे प्रश्न पूछ लिए जाते हैं ना तो विद्यार्थी को पता होता ना संबंधित विषय के टीचर को पता होता। कुछ तो बाउंसर मारते हैं क्वेश्चन भाई, विशेष रूप से आप लोगों ने इतिहास में देखे ही होंगे, बाउंसर है। तो पहला पेपर है तो मुझे ऐसा लगता है इनका खंड बदल देना चाहिए ताकि आसानी से। लेकिन हम, मैं फिर से वही बता रहा हूं कि हमारी व्यक्तिगत इच्छा है, आयोग ने जो कहा है उसी हिसाब से हम काम करेंगे। यहां पर एक सेक्शन आप लोगों को मिलेगा, ये नाम लिखा है प्राचीन भारत में भौगोलिक ज्ञान। प्राचीन भारत में भौगोलिक ज्ञान, ये अगर मैं कहूं आप लोग अगर कुछ, कुछ लोग पढ़े होंगे, बीए जो थर्ड ईयर है, क्या है, बीए जो थर्ड ईयर है, उस थर्ड ईयर में आप लोगों को यहां पर नाम मिल जाएगा। ये पूरा का पूरा कंटेंट आपको बीए थर्ड ईयर की पुस्तक में आपको मिल जाएगा, सिलेबस में आपको मिल जाएगा। तो ठीक है, प्राचीन भारत में भौगोलिक ज्ञान, ये जिनको अपने स्तर पर पढ़ना है वो तैयार पढ़ लें, बाकी तो मटेरियल तैयार होगा ही होगा। नया है ज्यादा, इसमें ऐसा नहीं कि बहुत कॉन्सेप्ट है, थोड़ा सा फैक्चुअल है, चीजें इंफॉर्मेटिव ज्यादा है, तो आप चीजें आप लोग पढ़ सकते हो। फिर यहाँ पर है भारत के प्रमुख भू आकृतिक प्रदेश, इसमें से ऐसा नया कुछ भी नहीं जुड़ा, हाँ बस यहाँ से हट गया है। प्रायद्वीपीय पठार, अगर हम लोग बात करें, यहाँ पर एक द्वीप का सेक्शन हुआ करता था, तटीय मैदान का सेक्शन हम लोग पढ़ते थे, वो सारे के सारे सेक्शंस यहाँ पर हट गए हैं। तो कुल मिला के ये वाला सेक्शन आपका छोटा हो गया। चलिए ठीक है, प्रमुख पहाड़ियां हैं, पठार है, नदियां हैं, झीलें हैं, सब पढ़ते रहे परंपरागत रूप से। मिट्टियां हैं, यहाँ पर प्रकार एवं वितरण है, सब पढ़ते रहे। जलवायु है, ऋतुएं, तापमान, वर्षा, मानसून की उत्पत्ति, ऊपरी वायु परिसंचरण, जेट स्ट्रीम, ये सारे के सारे सेक्शन आप लोगों को यहाँ पर मिल गए। अभी मैंने कहा था जेट स्ट्रीम का, वहां पर जेट स्ट्रीम नहीं है, यहां पर आपको मिल गया क्या, जेट स्ट्रीम।
ठीक है, वहाँ पर जेट स्ट्रीम नहीं था, यहाँ पर जेट स्ट्रीम है। ठीक है, मैंने आपसे पहले भी कहा था जेट स्ट्रीम बिना अगर मैं कहूँ भारत का मानसून अधूरा है। ठीक है, तो ये सामान्य रूप से पढ़ते थे। ठीक है, यहाँ पर अगर हम लोग बात करें फिर से वही कहानी है, एल नीनो है, ला नीना है, पहले सिलेबस में लिखा था। दक्षिणी दोलन, पश्चिमी विक्षोभ, हिंद महासागर द्विध्रुव, ये यहाँ तक का हिंद महासागर द्विध्रुव, फिर जलवायु परिवर्तन के परिणाम। तो अगर मैं कह, कह दूं, कह दूं ये पूरा का पूरा जो सेक्शन है इसमें से ये वाला टॉपिक छोड़ दिया जाए, बाकी ये प्री से ही रिपीट हो रहा है। ठीक है, ये सारे के सारे सेक्शन है। अब इसमें से अगर हम लोग बात करें, भले यहाँ पर सिलेबस में नया है, लेकिन आप लोग देखोगे नोट्स में आपको बहुत सारी चीजें लिखी हुई मिल जाएँगी या फिर पढ़ी हुई मिल जाएँगी। ठीक है, चलिए यहाँ से हम लोग बढ़ते हैं आगे। जलवायु परिवर्तन है, मैंने कहा ज्योग्राफी में मेंस में पहले था, अब यहाँ पर जगह बदल गई इसकी। ठीक है, और आप लोग जानते हो कि विश्व का भूगोल मेंस से भी हट चुका है। ये पहले अगर हम लोग बात करें विश्व के भूगोल में एक टॉपिक ही था जलवायु परिवर्तन वाला, जलवायु वाला, वहाँ पर हम लोग इसको पढ़ते थे। फिर यहाँ पर है ये पूरा का पूरा सेक्शन है, ध्यान सुनना। यहाँ पर है भारत कृषि एवं जल संसाधन। अब अगर हम लोग बात करें यहाँ पर कृषि है, कृषि हम लोग पहले भी पढ़ते थे, लेकिन अब यहाँ पर बहुत सारी चीजें क्या कर दी गई हैं, मेंशन कर दी गई हैं। और यहाँ पर है जल संसाधन। अब अगर आप लोगों से मैं कहूँ, पहले भी जल संसाधन का एक टॉपिक था, है ना, आपदा प्रबंधन वाले सेक्शन में अगर मैं कहूँ आपदा प्रबंधन एवं जल संसाधन, पूरा का पूरा टॉपिक था जल संसाधन का। और मुझे ऐसा लगता कि जल संसाधन का टॉपिक मेजर सेक्शन था, वहाँ पर आप लोग इसको पहले से पढ़ते रहे। यहाँ पर अब आगे देखना, अब इसके अंदर का सब कुछ लाल लाल है, इसलिए लाल लाल है कि जगह बदली है इस वजह से, और उसके अलावा कुछ भी नहीं। जैसे अगर हम लोग बात करें प्रमुख फसलें, कृषि के संदर्भ में प्रमुख फसलें, तो फसलें यहाँ पर मिल जाएँगी और आपको मिल जाएगा श्री अन्न। श्री अन्न का मतलब मोटे अनाज, उनका उत्पादन और वितरण। ठीक है, तो ये सारे के सारे सेक्शन आप लोगों को मिल जाएँगे। हाँ, ये बात सही है कि पहले सिलेबस में नहीं था तो इस पर अपना उतना ध्यान नहीं जाता था। ठीक है, और ओवरऑल अगर मैं कहूँ, लेकिन मैटर के स्तर पर आपको खूब मैटर मिल जाएगा, आसानी से मिल जाएगा, तो परेशान होने की जरूरत नहीं। यहाँ पर है सिंचाई की तकनीक, ये आपको नोट्स मिल जाएँगे। सिंचाई के स्रोत, बहुउद्देशीय परियोजनाएँ, ये भी सारे के सारे मैटर आपको आसानी से मिलेंगे। खाद्य सुरक्षा, ये फिर से रिपीटेशन लग रहा है, देख लीजिए आप लोग यहाँ पर पूरा का पूरा सेक्शन रिपीट है यहाँ पर प्री के साथ। अब अगर हम लोग बात करें, ये पूरा का पूरा टॉपिक, जितना भी टॉपिक है, इसमें आपको मटेरियल के स्तर पर कोई परेशानी नहीं होने वाली है। रेड दिख रहा है, इसका मतलब खतरा नहीं है। ये सारे के सारे कंटेंट कहीं ना कहीं आपको पढ़े हुए हैं या फिर उसका मैटर आपके पास उपलब्ध है, कहीं से भी कोई दिक्कत नहीं है। मैंने कहा कोई भी ज्योग्राफी की किताब उठाओगे, कोई भी इकोनॉमी की किताब उठाओगे, ये इकोनॉमी की किताब के हिस्से, ये ज्योग्राफी की किताब के हिस्से और इकोनॉमी में भी आपको मिल जाएँगे, तो आपको बहुत आसानी से मिल जाएँगे।
ठीक है, ये अगर मैं सिंचाई के स्रोत की बात करूँ, सिंचाई की तकनीक की बात करूँ, ये पहले भी मेंस में थे, बस ये था कि ज्योग्राफी की जगह पर नहीं थे। कहाँ पर? ज्योग्राफी की जगह पर नहीं थे, लेकिन मेंस में इन सब चीजों को हम लोगों ने देखा था, पढ़ा भी था। ठीक है, ये तो मैंने आपसे कहा ये पूरा का पूरा सेक्शन प्री में भी है, आपके मेंस में भी। जल संसाधनों का संरक्षण, संवर्धन, वर्षा जल संचयन, जल संरक्षण के तरीके, नदियों को आपस में जोड़ना और राष्ट्रीय जल नीति। अब जैसे अगर मैं आपसे कहूं ये जल संरक्षण हम लोग पहले से पढ़ते रहे, ये सारी की सारी चीजें हैं, ये वाला जो सेक्शन है स्पष्ट रूप से मेंशन नहीं था। कैसा नहीं था? स्पष्ट रूप से मेंशन नहीं था। बाकी चीजें पूरी की पूरी आपकी वही की वही एज इट इज है, कुछ भी नहीं है। तो अगर मैं कह दूँ इस पूरे के पूरे टॉपिक के लिए आपको ना मैटर को लेकर परेशान नहीं होना है। ठीक है, चलिए यहाँ से हम लोग बढ़ते हैं आगे। यहाँ से हम लोग आगे बढ़ेंगे तो फिर ये वाला सेक्शन आता है। ये यहाँ पर एक सेक्शन आता है भारत में प्राकृतिक संसाधन एवं उद्योग। ये पूरे के पूरे सेक्शन में अगर हम लोग बात करें, ये पहले जैसे देखना ऊर्जा संकट है, ऊर्जा संकट आपका अलग जगह हुआ करता था, खनिज भी कई जगह, ऊर्जा संसाधन, ये पूरा का पूरा सेक्शन अलग जगह हुआ करता था, अब यहाँ पर आ गया, लेकिन यहाँ पर पढ़ा हुआ है। चलिए ठीक है, यहाँ से अगर हम लोग बात करें, आप लोग देखा पहले ऊर्जा वाला जो सेक्शन था पेपर तीन में हुआ करता था, ठीक है, तो पेपर तीन में हुआ करता था पहले ऊर्जा वाला सेक्शन, अब यहाँ पर आ गया ज्योग्राफी में, बस इतना। चलिए यहाँ पर है लोहा एवं इस्पात, सीमेंट, कागज, शक्कर, सूती वस्त्र उद्योग। अगर मैं कहूँ 2020 के पहले ज्यादा तो नहीं, फिर भी इन सेक्शन से प्रश्न पूछे जाते थे, और इन सेक्शन से अगर प्रश्न पूछे जाते थे इसका मतलब ये कि पहले मटेरियल इसका रहा होगा। और अगर हम बात करें कि कोई भी ज्योग्राफी की किताब उठा लो, ज्योग्राफी का कोई सा भी उद्योग वाला सेक्शन उठा लोगे, सारा का सारा मैटर आसानी से आपको मिल जाएगा। ठीक है, कुछ सेक्शन तो आप लोगों को बस ये कि कंटेंट पुराना हो गया, नहीं तो आकार के नोट्स ही आपको मिल जाएँगे। बाकी ज्योग्राफी की कोई भी रेफरेंस बुक उठा लोगे, हर जगह आपको यहाँ पर मिल जाएँगे। ठीक, यहाँ से आगे हम लोग बढ़ेंगे। यहाँ पर फिर से लिखा है प्रमुख खाद्य प्रसंस्करण उद्योग। हालाँकि ये प्रमुख खाद्य प्रसंस्करण उद्योग जैसा शब्द नहीं था, वहाँ पर खाद्य प्रसंस्करण था। क्या था? खाद्य प्रसंस्करण था। लेकिन हाँ, खाद्य प्रसंस्करण में हम लोग खाद्य प्रसंस्करण पूरा का पूरा पढ़ते रहे, कौन-कौन से प्रमुख उद्योग हैं, मध्य प्रदेश में कितना है, विश्व में, भारत में कहाँ कहाँ पर है, वो सारे के सारे सेक्शन पढ़ते रहे। खाद्य प्रसंस्करण की समस्याएँ, संभावनाएँ, वर्तमान स्थिति, ये सब के सब हम लोग पूर्ववर्ती, अग्रवर्ती आवश्यकताएँ सब पढ़ते रहे पहले से। हाँ, यहाँ पर बस छोटा सा हो गया, यहाँ पर ऐसा लग रहा है कि जैसे कोई उद्योग है उसी उद्योग के बारे में पूछ लिया जाए।
यहाँ पर है आपदाएँ एवं तकनीकी, भारत में प्राकृतिक खतरे एवं आपदाएँ, भूकंप, सुनामी, सूखा, ओलावृष्टि, कोहरा, बादल, तड़ित झंझावात, भारत में उष्णकटिबंधीय चक्रवात। अगर मैं आपसे कहूँ जो पुराना सिलेबस था उस पुराने सिलेबस में भूकंप का सेक्शन था, पढ़े थे, नोट्स में आपको मिल जाएगा, सुनामी मिलेगा, सूखा मिलेगा, बाढ़ मिलेगा। हाँ, ओलावृष्टि हम लोग कम पढ़ते थे, कोहरा कम पढ़ते थे और बादल का फटना और तड़ित झंझा, इतना हम लोग कम पढ़ते थे। और अगर हम आपसे कहें ये पूरे के पूरे जो सेक्शन है ये आपको उतने व्यवस्थित नहीं मिलेंगे जितने व्यवस्थित होने चाहिए, बाकी ये सारे के सारे सेक्शन आपको नोट्स में ही मिल जाएँगे। तो आप नोट्स के स्तर पर ये सारे के सारे सेक्शन आसानी से देख सकते हो। ठीक है, चलिए फिर उसके बाद यहाँ पर है पर्यावरण प्रदूषण, वायु प्रदूषण, जल प्रदूषण, मिट्टी एवं भूमि प्रदूषण एवं उनका रोकथाम, नियंत्रण और प्रबंधन, प्रदूषण को कम करने के उपाय। ये अगर मैं आपसे कहूँ ये बहुत परंपरागत है। क्या परंपरागत है? हाँ, जगह नई आपको यहाँ पर मिल गई है। जगह का नई कहाँ मिल गई है? भूगोल के संदर्भ में। बाकी अगर हम लोग बात करें इसमें से बहुत सारे सेक्शंस हम लोग पहले से पढ़ते रहे। चलिए, और अगर नहीं भी पढ़ते रहे हैं, ध्यान सुनो, नहीं भी पढ़ते रहे तो बहुत जनरल टॉपिक है ये, जनरल टॉपिक है, सार, सी, सी, सारी की सारी चीजें बहुत आसानी से आप लोग कर सकते हो। यहां से जब हम लोग आगे बढ़ेंगे तो फिर यहाँ पर है भारत में जनसंख्या वृद्धि, संसाधनों पर जनसंख्या का दबाव, ग्रामीण शहरी प्रवास, ये तो ठीक है पूरा का पूरा मैंने कहा पहले भी सिलेबस में था। भूगोल की उन्नति तकनीकें ये हम लोग पढ़ते थे पहले, यूनिट पांच में अलग से हुआ करता था पूरा का पूरा, अब ये इसका सब पार्ट हो गया है। वैसे अगर मैं कहूँ ना ये वाला सेक्शन ना जो ये यूनिट चार है, इस यूनिट चार का जो डिवीजन किया गया है बेहतर तरीके से किया है। नहीं तो पहले क्या था, आपदा प्रबंधन, आपदा प्रबंधन इतना नहीं होता कि तीस नंबर का प्रश्न बने, फिर क्वेश्चन रिपीट होने लगते हैं बार बार। और फिर यहाँ पर अगर हम लोग बात करें भूगोल में उन्नत तकनीकें, ये भी इतना बड़ा सिलेबस नहीं है कि हम लोग इसको बार-बार नए तरीके से पढ़ें, या फिर अगर बार-बार पढ़ते हैं क्वेश्चन रिपीट होने लगते हैं वहां पर। तीस नंबर का क्वेश्चन यहां पर भी ढंग से नहीं बनता है। ठीक है, तो ये सेक्शन है परंपरागत है, स्रोत में कोई कमी नहीं है। लिखा है मध्य प्रदेश का भूगोल। मध्य प्रदेश के भूगोल में अगर हम लोग बात करें, ध्यान सुनना, यहाँ पर सिलेबस में परिवर्तन है, रेड लाइट यहाँ पर नहीं, मतलब यहाँ पर आपको रेड मार्क नहीं किया गया है, लेकिन अगर मैं कहूँ यहाँ पर सिलेबस बहुत ज्यादा जुड़ा हुआ है। रेड क्यों नहीं किया गया है? कि सीधी सी बात है, ये सारे की सारी चीजें नोट्स में ऑलरेडी है, इसलिए रेड नहीं किया गया है। लेकिन अगर सिलेबस के स्तर पर देखोगे तो सिलेबस में पहले तो मुझे ऐसा लगता है दो ही तो सेक्शन हुआ करते थे यहाँ पर, आ, ये वाले सेक्शन में, फिजिकल वाले सेक्शन में, यहाँ पर एक तो मालवा का पठार हुआ करता था, और अब अगर मैं कहूँ वहाँ पर आपको नर्मदा सोन घाटी हुआ करता, उसके अलावा मुझे ऐसा लगता है कि और कुछ भी नहीं था, लेकिन यहाँ पर बाकी सारी की सारी चीजें जुड़ गई हैं। तो ये परंपरागत फैक्ट है, इस वजह से इसको रेड नहीं किया गया। तो मैटर के स्तर पर यहाँ पर आपको कोई कमी नहीं है। नोट्स आप लोग देखोगे तो आपको सारे की सारी चीजें आपको यहाँ पर मिल जाएँगी। चलिए चलते यहाँ से आगे, तो ये पूरा का पूरा यूनिट पाँच हो गया है। यहाँ पर फिर वही बात है, जनसंख्या वितरण, वृद्धि, ये रिपीटेशन है, मैंने कहा प्री में भी आपको दिख रहा है, वही चीज यहाँ पर आपको मिल जाएगी, बस वही प्रस्तुतिकरण प्रेजेंटेशन का तरीका अलग है। यहाँ से हम लोग बढ़ते हैं आगे, बाकी सारी की सारी चीजें ये ध्यान से सुनना, ये पूरे के बहुत सारे सेक्शन जो थे सिलेबस में नहीं थे, जैसे सिंचाई परियोजना सिलेबस में नहीं थी, ठीक है। फिर अगर हम बात करें यहाँ पर ये लघु एवं कुटीर उद्योग भी सिलेबस में पहले मेंशन नहीं था, अब मेंशन है। फिर आप लोगों के दिमाग में फिर से वही बात आ रही होगी यहाँ पर इसको रेड मार्क क्यों नहीं किया गया, तो ये सब की सब चीजें आपको प्री या मेंस के सिलेबस में आसानी से उपलब्ध है, इस वजह से ऐसा नहीं है, ठीक है। चल यहाँ से जब हम लोग आगे बढ़ेंगे तो फिर दूसरा प्रश्न पत्र आता है, फिर यहाँ पर आपको मिल जाएगा खंड आ। खंड आ अगर मैं आप लोगों से कहूँ कुल मिला के पॉलिटी के हिस्से में, पॉलिटी के हिस्से में ये पहले से भी यहीं पर था, तो ये पॉलिटी वाला आपको लो-, आप लोगों को मिल जाएगा क्या हिस्सा, ख-, पेपर दो में ही था पॉलिटी पहले से। तो चलिए ठीक है, इसमें मुझे ऐसा लगता है कि ज्यादा कोई विशेष परिवर्तन नहीं हुआ है। हाँ, जगह में कुछ परिवर्तन हो गए हैं, जगह में परिवर्तन हो गए, इसके अलावा यहाँ पर आपको कुछ भी एक्स्ट्रा नहीं मिलेगा। तो ये पूरा का पूरा सेक्शन है। हाँ, ये बात सही है कि यहाँ विचारक में ये आपको एक्स्ट्रा मिल गई है, और एक जगह नहीं एक आध जगह और आप लोगों को देवी अहिल्याबाई होलकर मिलेंगी, जिनके बारे में आपको पढ़ना होगा। फिर है राज्यों का इकाई, यहाँ पर राज्यों का पुनर्गठन, मध्य प्रदेश का निर्माण, मध्य प्रदेश का विभाजन, ये हम लोग सब लोग पहले से ये यूनिट चार में है। कहां पर आपको मिल जाएगी? यूनिट चार में मिल जाएगी। राज्यपाल की नियुक्ति, शक्ति, मुख्यमंत्री, गठन, कार्य, संगठन, ये अगर हम लोग बात करें ना, सारी की सारी चीजें हैं, ये आप लोग सब जानते हो। जानने का मतलब होता है कंटेंट के स्तर पर यहाँ पर आपको कोई कमी नहीं मिलेगी। अगर हम लोग बात करें यहाँ पर राज्यपाल है, राज्यपाल स्थित मुख्यमंत्री, मंत्रिपरिषद, आपको ये बताइए कि ये आप पहले नहीं पढ़ते थे क्या? पढ़ते थे। संबंधित विषय का टीचर आपको सब पढ़ाता था। पुनर्गठन हम लोग सब पढ़ते थे, बस फिर यहाँ पर रेड है कि जगह बदली है, सिर्फ और सिर्फ इसलिए।
क्या है? जगह बदली है, इस वजह से यहाँ पर आपको रेड दिख हुआ है। बाकी सारी की सारी चीजें आपको मिल जाएँगी। मैटर के स्तर पर फिर से यहाँ पर कोई कमी नहीं होने वाली है, ठीक है। तो ये आपका सेक्शन यहाँ पर हो गया। फिर उसके बाद अगर हम लोग बात करें, यहाँ पर है मध्य प्रदेश उच्च न्यायालय, संगठन, क्षेत्राधिकार, भूमिका, ये आयोग जितने हैं कोई भी नहीं यहाँ, हाँ यहाँ पर हो सकता है ये वाला सेक्शन आप लोगों के लिए क्या है, नया है। फिर है इकाई पांच में है मध्य प्रदेश का प्रशासन, ये आप लोगों के लिए अगर मैं आपसे कहूं ये आपके लिए एकदम से नया है, एकदम से नया है। और अगर हम बात करें यहाँ पर कि इसका स्रोत आप लोगों को कहाँ से मिले, बेहतर तरीके से आप लोग कहाँ से कर लो, तो अगर मैं कहूँ बीए में जो पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन का सिलेबस है, कहाँ पर बीए में जो पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन का सिलेबस है थर्ड ईयर में, वहां से आपको बहुत आसानी से ये मिल जाएगा, ठीक है ना। तो ये आप लोग ध्यान में रखना आप लोग। तो ये आप लोगों का जिनका पबैड होता है, ऑप्शनल होता है, वो पबैड में ये सारी की सारी चीजें पढ़ते हैं, ठीक है। इस वजह से कोई मैटर की इश्यू नहीं है, कोई मैटर का नहीं। और मैंने बताया कि पबैड का जो थर्ड ईयर है उस थर्ड ईयर में आपको पेपर, ये पूरा का पूरा मटेरियल आपको मिल जाएगा, ठीक है। हाँ ये बात है कि आकार के नोट्स में ये वाला सेक्शन नहीं है, नया एकदम से है, तो इसको अपने को जोड़ना पड़ेगा। चलिए ठीक है, मध्य प्रदेश का राजनीतिक परिदृश्य है, जनजातीय पिछड़े एवं वंचित वर्ग का उत्थान एवं नक्सली समस्या से जुड़े मुद्दे। हाँ ये वाले जो सेक्शन थे ये सामान्य रूप से नहीं है, लेकिन अगर मैं आपसे कहूं ये सारे के सारे जो सेक्शन है, मैंने आपसे कहा था एक मैगजीन पकड़िए आप लोग, तो यहाँ पर currentaffairs में आपको मिल जाएगा। ये है मध्य प्रदेश की राजनीति में महिलाओं का योगदान, सिलेबस में नहीं था लेकिन आसानी से मिल जाएंगे। फिर लिखा है मध्य प्रदेश की राजनीति में समसामयिक मुद्दे, ये भी मैंने आप लोगों से कहा था कोई मैगजीन पकड़िए currentaffairs की, वहां से सारी की सारी चीजें मिल जाएंगी। बार-बार अगर मैं आपसे कहूं कि आप लोग एक बार एक मैगजीन को अपना आधार बनाइए currentaffairs का, रेगुलरली उसको पढ़िए, ऐसे ही पढ़िए कि जैसे वो आपका एक विषय हो, क्योंकि उसका इस्तेमाल आप लोग हर जगह करोगे, प्री में भी करोगे, मेंस में भी करोगे और इंटरव्यू में भी करोगे। क्योंकि इसके पहले अगर मैं कहूँ ना, भारत में currentaffairs का, मध्य प्रदेश में currentaffairs का उतना ज़्यादा योगदान नहीं था। प्री में सीमित क्वेश्चंस आते थे, वो भी करंट के हैं कि बहुत पुराने हो गए, दो साल पुराना करंट, तीन साल पुराना करंट, उसको मैं करंट कहूँ या फिर परंपरागत फैक्ट कहूँ, उसके बारे में अपने को ज्ञान नहीं था, तो मतलब उसको स्पष्टता के साथ नहीं कह सकते थे। फिर उसके बाद अगर हम लोग बात करें मेंस था, मेंस में सामान्य रूप से currentaffairs की भूमिका नगण्य हो जाती थी। हाँ, कोई अपने आंसर को बेहतर बनाने के लिए पढ़ता था विद्यार्थी, तो उसका अपना पर्सनल इंटरेस्ट था कि हम बहुत बेहतर अपना आंसर कर सकें, टॉपिक को, चीज़ों को, अपने आंसर को करंट अफेयर्स के साथ जोड़ सके, वो अपना उसका लुकआउट हुआ करता था और बच्चे करते भी थे जो अच्छे बच्चे थे।
लेकिन कहीं पर उसकी ऐसा नहीं था कि बात रुक, काम रुक जाए, लेकिन अब ऐसा नहीं है। और इंटरव्यू में तो सीधी सी बात है, करंट अफेयर्स हम लोग पढ़ते थे। तो कुल मिला के मध्य प्रदेश में पहले करंट अफेयर्स के प्रति जो जागरूकता विशेष रूप से पैदा होती थी वो इंटरव्यू के समय होती थी, लेकिन अब ऐसा नहीं। चलिए बढ़ते हम लोग यहाँ से आगे। तो ये सारे के सारे सेक्शन आप लोग ध्यान में रखना, इन सब के लिए, इस टॉपिक के लिए भी आप लोग करंट अफेयर्स का सहारा लो, बहुत बेहतर बनेगा आपका। यहाँ पर है, ये चला गया समाजशास्त्र के हिस्से में। समाजशास्त्र पहले थोड़ा था, अब बहुत सारा हो गया है। देख लीजिए आप लोग यहाँ पर कुटुंब, परिवार, नातेदारी, वंश, गोत्र परंपरा, ये कोई भी अगर मैं कहूँ ना, आप लोग ना कोई भी सोशोलॉजी की किताब उठाओगे, सोशोलॉजी की किताब उठाओगे, बहुत आसानी से सारी की सारी चीजें आपको मिल जाएँगी। अगर मैं कहूँ डीएवी में जो आपका बीए का सिलेबस है, विशेष रूप से फर्स्ट ईयर, सेकंड ईयर और थर्ड ईयर, यहाँ पर आपको सारी की सारे सिलेबस, सारा का सारा पैटर्न आपको यहाँ पर मिल जाएगा। तो आपको ना यहाँ पर डीएवी का जो सिलेबस है बीए का, उसमें से फर्स्ट ईयर, सेकंड ईयर और थर्ड ईयर से सारी की सारी चीजें आप लोग ढूंढ लोगे, बहुत आसानी से मिल जाएंगी। ठीक है, बाकी इसमें से कुछ चीजें हम लोग पढ़ते थे, कुछ चीजें नहीं पढ़ते थे। अब जैसे ये पूरा का पूरा सेक्शन है, आप लोग ध्यान में रखना, दिमाग नहीं लगाना है, परेशान नहीं होंगे सोशोलॉजी के मैटर के लिए आप। ठीक है, इसमें से कुछ टॉपिक आपको मिलेंगे आकार के नोट्स में, बाकी मैंने आपको स्रोत बता दिया, वहां से आपको कलेक्ट करना है। यहाँ पर लिखा है भारत के लोग, विविधता में एकता, क्षेत्रीय, भाषाई, धार्मिक और जनजाति सांस्कृतिक विविधता, अपराध का बदलता स्वरूप, ये सारे के सारे सेक्शन अगर मैं कहूँ ना, ये फिर से मैंने आपसे कहा था आप लोग करंट अफेयर्स पर जोर दो, ये आप लोगों को करंट अफेयर्स में मिलना है। ये आत्महत्या, साइबर, नशीली दवाओं की लत, महिलाओं के प्रति अपराध एवं घरेलू हिंसा, ये सब करंट अफेयर्स के टॉपिक हैं, वहां से निकलते रहेंगे बार बार, वहां से आपको मैटर मिलेगा। करंट के पर आधारित पूरे के पूरे टॉपिक हैं, ध्यान रखना आप लोग। जैसे ये है भारत के लोग, इसको संवैधानिक तरीके से चाहे जैसे भी तरीके से आप प्रस्तुत करो। फिर अगर हम लोग बात करें विविधता में एकता, ये निबंध का भी टॉपिक, ये भी निबंध का टॉपिक, ये भी निबंध, मतलब आपको ये ऐसा नहीं कि एग्जैक्ट शब्द हो, लेकिन ये निबंध में भी इनका इस्तेमाल कर सकते हो और पूछ भी लिया जाएगा। यहाँ से हम लिखे भारत में परंपरा एवं आधुनिकता, ठीक है, ये वर्तमान में बहस बहस है, वही कुल मिला के हमारा जो प्राचीन ज्ञान है उस ज्ञान के संदर्भ में ही होगा। धर्म निरपेक्षता, बहुलवाद, राष्ट्र निर्माण, ये सब के सब वर्तमान की अवधारणाएं हैं, ये सब आपको करंट से मिलेगा। ठीक है, ये बात आप ध्यान में रखो, इस पर करो आप लोग काम, चीजें आपको मिलेंगी। ठीक है, धर्मनिरपेक्षता है, बहुलवाद है, राष्ट्र निर्माण है, तो आप जैसे धर्मनिरपेक्षता है, आप चाहे इसको सोशोलॉजी के संदर्भ में पढ़ो, चाहे पॉलिटी के संदर्भ में मिलो पढ़ो आप, लेकिन अगर व्याख्या विस्तृत पढ़नी है, चीजें करंट से जोड़नी है, अन्य देशों के साथ तुलना करनी है, तो इन सब में आपको करंट का सहारा लेना पड़ेगा।
ग्रामीण शहरी अंतर है, ग्रामीणवाद हो गया, नगरवाद हो गया, ये सारी की सारी चीजें आपको मिलती जाएंगी। यहाँ पर है किसान अध्ययन है, तिहत्तरवां संविधान संशोधन, पंचायती राज, गुटबाजी, लोक सशक्तिकरण, बहुधा एवं प्रवासी मजदूर, ये सारे के सारे सेक्शन आप लोगों के लिए नए हैं, लेकिन आपको मैटर मैंने आपसे बताया कहाँ पर मिलेगा, आप लोग कर लेना वहां से, ठीक है। यहाँ पर है वैश्वीकरण की चुनौतियां, देख लीजिए आप लोग, फिर से वही बात आई, ये वैश्वीकरण की चुनौतियां। अब ये सब चीजें कहाँ से मिलेंगी आपको? ठीक है, परंपरागत होंगे नोट्स, इसमें कोई दिक्कत नहीं, पहले भी रहा होगा। तो मान लीजिए आज से पहले अगर किसी ने पांच साल पहले इस टॉपिक को पढ़ाया होगा तो उस समय का डाटा रहा होगा, क्योंकि वैश्वीकरण से उस समय जो स्थिति रही होगी उसकी व्याख्या, आज कोई पढ़ाएगा तो आज का डाटा होगा। तो इन सब चीजों में इसकी आपको जरूरत पड़ेगी। चलिए, ये सारे के सारे टॉपिक मैंने आपको स्रोत बता दिए हैं, कहां से कहां तक आपको मिलेगा। ये है 1901 से वृद्धि जनसंख्या वितरण वाला है। ये अगर मैं आप लोगों से कहूं, ये भले यहाँ पर पॉलिटिक्स इसमें जुड़ा है सोशोलॉजी में, लेकिन ये ज्योग्राफी के मेंस के नोट्स में आपका है। चलिए, ये सारे का प्रजनन दर है, मृत्यु दर है, प्रवास, आयु, लिंग संरचना, ये सब ज्योग्राफी के मेंस में है। क्या ज्योग्राफी के मेंस के टॉपिक में यहाँ पर है, पूरा का पूरा सेक्शन है, बस फर्क ये कि अब सोशोलॉजी में आ गया, वहां से हट गया है। यहां से हम लोग बढ़ते आगे, फिर यहाँ पर मानव संसाधन विकास एवं सामाजिक कल्याण की योजनाएं, यहाँ पर राष्ट्रीय शिक्षा नीति, मैंने कहा ना राष्ट्रीय शिक्षा नीति के आधार पर ही बहुत सारे टॉपिक्स हैं। जैसे मैंने कहा प्री का वो पहला सेक्शन जो है वो यहीं से मिला हुआ है आपको, ठीक है। ये सारी की सारी चीजें आपको मिल जाएंगी। बाकी यहाँ पर है मध्य प्रदेश की लोक संस्कृति, मैंने कहा लोक साहित्य, लोक संस्कृति, ये हर जगह आपको मिलेगा, ठीक है। और इसमें से मैंने कहा फिर से लिखा हुआ है, बाकी मटेरियल आपके पास पूरा होगा, ठीक है। इसमें से बाकी जितने टॉपिक हैं इसमें आप लोगों पहले से किसी न किसी रूप में पढ़ते रहे होंगे। फिर यहाँ पर है प्रश्न पत्र तीन, प्रश्न पत्र तीन में है ये आपका एकदम से मैंने कहा ना बूम आया है, बूम, बूम का मतलब यहाँ पर दो तीन ऐसे सेक्शंस है जहां पर बूम आया। एक अगर हम लोग बात करें इकोनॉमी का, एक बूम है सोशोलॉजी में, एक बूम है अगर मैं कहूँ इथिक्स का जो वो उद्यमिता वाला टॉपिक है वहां पर, तो कुछ ऐसे टॉपिक हैं जहां पर भरमार हो गई है, बहुत सारे सेक्शंस आप लोगों को यहाँ पर जुड़ गए हैं यहाँ पर, ठीक है। ये पूरा का पूरा है भारतीय अर्थव्यवस्था के मौलिक पहलू है ये, ठीक है। विकसित भारत है, ये निबंध में भी आपको मिलेगा, भारतीय अर्थव्यवस्था की विशेषताएं हैं लिखा है, बाकी हम लोग सब पढ़ते हैं। ये पुराना टॉपिक है, मिल जाएगा। भारत प्रमुख फसलें देख लीजिए, प्रमुख फसलें हैं, फसल पैटर्न है, अब चाहे इसको ज्योग्राफी में पढ़ो चाहे इकोनॉमी में पढ़ो। घटती उत्पादकता, किसान संकट और संकट और मौसम पर निर्भरता। अब जैसे अगर मैं आपसे कहूँ ना कृषि के संदर्भ में ना मौसम पर निर्भरता, ये अगर आप लोग देखोगे तो ज्योग्राफी में पढ़ते हैं। हाँ, ये वाले सेक्शन आप लोगों को पूरी तरह से इकोनॉमी में पढ़ना पड़ेगा। चलिए, ये सारे के सारे सेक्शन आप लोगों को मिल मिल जाएँगे। यहाँ पर है शहरी पहल, सरकारी पहल, इसमें से पीएम किसान है, ये सारी की सारी योजनाएँ हैं, ये भी आप लोग करंट से पढ़ लोगे। ये में जितने भी सेक्शन आप लोग देख लीजिए, यहाँ पर मेक इन इंडिया योजना ही है, विदेशी मुद्रा, आय, योगदान, ये सब सारे के सारे सेक्शन आप लोगों के लिए नए हैं और नए हैं तो इनको आपको पढ़ना पड़ेगा, या तो आपको मटेरियल ढूंढना पड़ेगा या फिर आप लोगों को इंतजार करना पड़ेगा। अब जैसे अगर हम लोग बात करें यहाँ पर, ये आप लोग ये वाली यूनिट जो आप लोग देखोगे, बाकी तो ये सब इंडिया लेवल का है, ध्यान सुनना, ये पूरा का पूरा इंडिया के स्तर का है, तो यहाँ पर कंटेंट आपको मिल जाएगा। एक सेक्शन यहाँ पर आपको मिलेगा, ये वाला जो सेक्शन है, मध्य प्रदेश की अर्थव्यवस्था का अवलोकन। ध्यान सुनना, ये मध्य प्रदेश की अर्थव्यवस्था का अवलोकन है। ये आप लोगों को जो डीएवी है, डीएवी में जो इकोनॉमिक्स है, उस इकोनॉमिक्स डिवीजन में आपको मिल जाएगा, वो भी थर्ड ईयर में। कहां पर मिल जाएगा? थर्ड ईयर का जो सेक्शन होगा, डीएवी का जो इकोनॉमिक्स का सिलेबस होगा, आ, एक बार आप लोग देख लेना, एग्जैक्ट तो नहीं कह रहा हूं मैं थर्ड ईयर का, लेकिन डीएवी का जो इकोनॉमिक्स का जो सिलेबस है वहां पर आपको ये सारे के सारी चीजें आपको मिल जाएंगी। ठीक है, तो स्रोत आप लोगों को पता है कहां कहां से आप लोगों को मैटर कलेक्ट करना है। खाद्य सुरक्षा, लोक वितरण प्रणाली, मैंने आपसे कहा जगह बदली है, बाकी हर कोई जानता है, यहां पर भी मैटर की आपको कमी नहीं मिलेगी। चलिए बढ़ते हम लोग यहाँ से आगे, फिर से वही है खाद्य सुरक्षा वितरण प्रणाली, बाकी सारी सारी की सारी चीजें, अधोसंरचना, ये पॉइंट है, बस जगह बदली है, कॉन्सेप्ट थोड़े थोड़े से अलग हो गए। कृषि पद्धति हो गई, प्रमुख वनोपज है, हस्तशिल्प है, हाट बाजार है। हाँ, ये सारे के सारे सेक्शन है, ये आप लोगों के लिए एकदम से नए हो सकते हैं। हाट बाजार हम जानते हैं, हस्तशिल्प भी हम जानते हैं, लेकिन इनको क्या करना पड़ेगा, आपको एक जगह इकट्ठा करके पढ़ना पड़ेगा। बस यही आप लोगों के लिए क्या है, चुनौती है, बाकी और कुछ भी नहीं। चलिए हम लोग बढ़ते हैं यहाँ से आगे। यहाँ से हम लोग आगे बढ़ेंगे तो भाई मध्य प्रदेश में सामाजिक एवं आर्थिक विकास, सामाजिक एवं आर्थिक विकास हुए, स्वास्थ्य अधोसंरचना, शिक्षा, कौशल विकास। फिर यहाँ पर है वित्तीय, सामाजिक समावेशन, कल्याणकारी योजनाएं। अब जैसे ये वाला सेक्शन है, ये वाला कहाँ से आपको मिलेगा? फिर मध्य प्रदेश में करंट से मिलेगा। मध्य प्रदेश में बौद्धिक संपदा अधिकारों की प्रगति, एक ट्रिप्स वाला हो चुका था। राज्य का राजस्व व्यय, ऋण, राजकोषीय अनुशासन, ये जैसे राजकोषीय अनुशासन है ना, ये अगर हम लोग बात करें यही भारत के संदर्भ में भी चलेगा और यही यहाँ पर भी चलेगा, ये मध्य प्रदेश के संदर्भ में भी चलेगा। ये वाला जो सेक्शन है ये आपका है पांचवा स्टैटिक्स वाला, ये आप लोगों के लिए कुछ सेक्शन आपका नया है, बाकी हम लोग क्या है गणित में इसको पढ़ते रहे हैं, तो गणित में पढ़ते रहे। ये आपका अगर मैं आपसे कहूं ये वाला जो सेक्शन है एक प्रशासनिक अधिकारी के रूप में, क्या है? प्रशासनिक अधिकारी के रूप में ये आप लोगों के लिए आवश्यक होता है। क्यों आवश्यक होता है? कि सीधी सी बात है, आपके पास डेटा होते हैं, बहुत सारी योजनाएँ चलती हैं, उन योजनाओं की प्रगति होती है, कौन-कौन आपके यहाँ का कार्य, कार्य की प्रगति कैसी रही, जनसंख्या कितने लाभार्थी रहे, कितने, कितने लोगों की मृत्यु हुई, वन सब चीज़ों का चार्ट बनाना पड़ता है, उनको बढ़िया टेबल टेबुलेशन करना पड़ता है, उनको फ्लो चार्ट डायग्राम से प्रस्तुत करना पड़ता है। तो ये सारी की सारी चीज़ें आपके काम आ सकती हैं, ठीक है। ये आप लोग ध्यान में रखना। उसके अलावा यहाँ पर और कुछ भी नहीं, लेकिन हाँ ये सब आप लोगों के लिए क्या है, नया है, ठीक है। बाकी बहुत सारा सेक्शन आप लोग गणित में पढ़ते रहे पहले से भी, हाँ कुछ चीजें यहाँ पर आपको नहीं है। तो फिर से वही बात होगी, कंटेंट का इशू नहीं है। क्या कंटेंट का इशू नहीं है यहाँ पर, तो आपको पढ़ने का इशू है। क्या पढ़ने का इशू, कंटेंट का यहाँ नहीं, कोई भी आप लोग किताबें खरीद लोगे आपको आसानी से मिल जाए, ठीक है। और ये पूरा का पूरा तो अगर मैं कहूँ किसी ने इकोनॉमिक्स से एमए किया होगा तो उसको पढ़ना होगा, और इकोनॉमिक्स से जो लोग नेट जेआरएफ निकालने का प्रयास करते हैं उनको भी सारी की सारी चीजें पढ़नी पड़ती हैं। चलिए चलते हैं यहाँ से खंडबा है, विज्ञान तकनीकी एवं जन स्वास्थ्य के बारे में पढ़ना है, खंड बा है। यहाँ पर है सामान्य विज्ञान, विज्ञान के साधारण अनुप्रयोग, विज्ञान के साधारण अनुप्रयोग। अब अगर हम लोग बात करें, बस यहाँ पर एक थोड़ा सा समझौता हो गया, समझौता हो गया फिजिक्स और केमिस्ट्री के साथ। पहले मुझे ऐसा लगता है कि जो तीसरा पेपर था उसमें अलग से फिजिक्स और केमिस्ट्री का टॉपिक हुआ करता था, बायो का टॉपिक हुआ करता था, उनका स्पेशलाइजेशन जो यूनिट बटी हुई थी ना वो नहीं थी। अब उसकी जगह रख दिया गया क्या, सामान्य विज्ञान। सामान्य विज्ञान है तो ये वाला सेक्शन आपका हो जाएगा। बाकी इसमें जितने भी टॉपिक हैं कहीं ना कहीं आप लोग पढ़ते रहे होंगे। ये वाला टॉपिक आप लोगों के लिए नया है, ये आर्यभट्ट, वराहमिहिर, ये सारे के सारे टॉपिक हैं आप लोगों को मिल जाएंगे। अब अगर मैं कहूँ ये वाला टॉपिक है, है ना, इथनोबायोलॉजी के अनुप्रयोग, ये साइंस टेक में आप लोग पढ़ सकते हो, मैंने कहा ना साइंस टेक में पढ़ सकते हो, या फिर आप लोग जो currentaffairs में जो चलते रहते हैं उन वहां पर आपको मिल जाएगा। ये वाले जो सेक्शन है यहाँ पर अगर हम लोग बात करें, यहाँ पर भी मुझे ऐसा लगता है कि मटेरियल की कमी नहीं है। ये कुछ सेक्शन तो आपको इतिहास में मिल जाएंगे। यहाँ पर कहाँ पर मिलेंगे, इतिहास में, ठीक है। तो ये आप लोगों का सेक्शन यहाँ पर है। चलिए इसके बाद अगर हम लोग बात करें बौद्धिक संपदा अधिकार, ट्रिप्स ट्रिम्स, मैंने कहा ना बहुत जगह है यहाँ पर। फिर है कंप्यूटर विज्ञान है, कंप्यूटर विज्ञान ये सारा का सारा कंप्यूटर का है, कोई इशू नहीं है, मैटर का कोई इशू नहीं है, आसानी से मैटर आपको मिल जाएगा। फिर यहाँ पर है पोर्टल एवं वेबसाइट तथा web pages, cloud computing, ये अगर आपसे मैं कहूँ पोर्टल का हो गया, वेबसाइट हो गया, वेब पेज हो गया, हो सकता है ये थोड़ा सा कंप्यूटर से आपका जुड़े, लेकिन ये वाला जो सेक्शन है यहाँ पर क्लाउड कंप्यूटिंग का हो गया, विभिन्न उपयोग हो गया, ये तो आप लोगों का अगर मैं कहूँ ये तो साइंस एंड टेक वाले हिस्से का हिस्सा है। तो ये साइंस एंड टेक में आप लोग बहुत आसानी से पढ़ते हो और मुझे इतना तो याद है कि क्लाउड कंप्यूटिंग एक बार यूपीएससी का प्रश्न भी था। ठीक है, चलिए यहाँ से हम लोग बढ़ते हैं आगे। तो ये वाला सेक्शन है, इनको आप लोग तैयार कर सकते हो। ये आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस, ये सब कहाँ से तैयार होंगे? ये मैंने आपसे कई बार कहा और बार-बार मुझे ऐसा लगता है कि मैंने कई बार कह दिया होगा, कोई मैगजीन बनाइए, currentaffairs को आधार बनाइए, वहाँ से सारी चीजें कलेक्ट हो जाएँगी। ये, ये तो आपका जिसका लैंग्वेज होगा कंप्यूटर का, तो वहाँ से कंप्यूटर के स्रोत से आपको पढ़ना पड़ेगा यहाँ। चलिए ठीक है, ये वाला गणित का सेक्शन है, गणितीय विज्ञान है, पूरा का पूरा सेक्शन। मुझे ऐसा लगता है ये पहला था, ये ज्यामिति आ गया। तो कुल मिला के ऐसा आप लोगों को फील होगा जैसे कि अपन को गणित पढ़नी है, और उतना ही दर्द होगा जिनकी गणित कमजोर होगी, क्योंकि एक यहाँ पर सेक्शन है और एक वहाँ पर सेक्शन, तो दो जगह है। क्या दो जगह है, बस फर्क इतना है कि यहाँ पर इसका वेटेज थोड़ा सा इकाई दो गणितीय विज्ञान है, गणितीय विज्ञान में आपको यहाँ पर पढ़ना मिल जाएगा और एक वहाँ पर पढ़ने को मिलेगा। ठीक है, चलिए यहाँ से हम लोग पढ़ते हैं। आयुष है, इसमें बहुत सारी चीजें हम लोग पहले पढ़ते थे, सिलेबस में था, लेकिन इतना डिटेल में नहीं था। तो इतना जो इतना भी डिटेल का जो सेक्शन है, ये आप लोगों को मेहनत करनी पड़ेगी, मेहनत करनी पड़ेगी, नोट्स बनेंगे, बाकी आप लोग भी अपने स्तर पर इसको ढूंढ सकते हो, लेकिन यहाँ पर आपको मेहनत करनी पड़ेगी, आपको मैटर कलेक्ट करना पड़ेगा। एक जगह आप लोगों को सारी की सारी चीजें नहीं मिलेंगी। ठीक है, ध्यान रखना आप लोग। चलिए यहाँ से चीजें हम लोग बढ़ाते हैं, यहाँ से आगे बढ़ते हैं। यहाँ से कुछ चीजें तो ये अपनी आपकी रिपीट हो गई हैं। यहाँ पर है राष्ट्रीय स्वास्थ्य कार्यक्रम, ये पूरा का पूरा सेक्शन है इकाई चार का। इकाई चार का मुझे ऐसा लगता है कि पूरा रेड ही रेड है, इसका मतलब यहाँ पर मैटर आपको तैयार करना पड़ेगा, लेकिन मैटर तैयार करना पड़ेगा, इसमें से ना बहुत सारी चीजें आपको ना मिल जाएँगी। मिलने का मतलब ये है कि आप currentaffairs से जैसे अगर हम लोग बात करें ना, यहाँ पर आपको है बाल स्वास्थ्य कार्यक्रम हो गया, राष्ट्रीय टीकाकरण कार्यक्रम है, या तो आपको योजना में रहा होगा पुराने सिलेबस में, क्या पुराने सिलेबस में आपको मिलेगा, आयुष्मान योजना, ये सब करंट के टॉपिक है। अगर मैं आपसे कहूँ तो यहाँ पर आप लोग बात ध्यान रखना, आकार के नोट्स में होंगे पुराने सिलेबस में, प्लस अगर मैं आप लोगों से कहूँ तो यहाँ पर currentaffairs की बुक आपको मैगजीन ले लेना, सारा का सारा सेक्शन आपका मिल जाएगा पूरा का पूरा। चलिए चलते हैं, यहाँ पर ये थोड़े से नए लग रहे होंगे आप लोगों को, हेमेटोलॉजी का है, सीरोलॉजी हो गया, बायोकेमिस्ट्री हो गया, ये आप लोगों के लिए एकदम से नया है। और नया है, मैं भी सही पूछो तो जितना हमारा अनुभव है उसके हिसाब से ये नया है। यहाँ पर है प्राथमिक स्वास्थ्य देखभाल है, ये वाला सेक्शन था, ये आप लोगों का पहले से था, जगह बदली है। और अगर मैं आपसे कहूँ ये जो 2020 के पहले का जो सिलेबस था उसके पहले भी ये सारी की सारी चीजें हम लोग पढ़ते थे। उपकेंद्र है, प्राथमिक पीएससी जितने भी हैं, ये सारे के सारे सेक्शन हम लोग पढ़ते भी रहे हैं, ठीक है ना। और आपको अभी भी नोट्स में मिल जाएगा। तो अगर मैं कहूँ अभी भी नोट्स में आपको मिलेगा, और नोट्स के साथ साथ अगर मैं कहूँ जो पहले था 2019 तक जो सिलेबस था, था मतलब 2019 तक जो सिलेबस चलता था उसमें भी सारे के सारे टॉपिक थे, ठीक है। तो ये पॉइंट आप लोग यहाँ पर ध्यान में रखना आप लोग। चलिए फिर पांचवी यूनिट है भारतीय परंपरा और संस्कृति में पर्यावरण की अवधारणा। ये है जनपोध्वंस, वायु, जल, देश काल की विकृतियां, मानव गतिविधियां, इसमें से पर्यावरणीय शिक्षा, फिर पर्यावरण संरक्षण में मध्य प्रदेश की जनजातियों की भूमिका, भील, गोंड इत्यादि, ये सारे के सारे सेक्शन आप लोगों को पढ़ने पड़ेंगे। जैसे अगर हम लोग बात करें, ये एक तो बीए भूगोल से जो करते हैं उनको थर्ड ईयर में मिल जाएगा कुछ सेक्शन इसमें से, कुछ सेक्शन इसमें मिलेगा। फिर उसके बाद अगर हम लोग बात करें जो फाउंडेशन चलता है, फाउंडेशन जो चलता है यूनिवर्सिटीज़ में, यहाँ पर कॉलेजेस में सेकंड ईयर और थर्ड ईयर में, तो सेकंड ईयर और थर्ड ईयर का जो फाउंडेशन कोर्स होता है वहाँ पर ये बहुत सारी चीज़ें आपको मिल जाएंगी। और फिर आपको जो बीए भूगोल से करते हैं, बीए भूगोल में भी आपको यहाँ पर नीतियाँ कुछ मिल जाएंगी, ठीक है। तो ये सारे के सारे सेक्शन आप लोग ध्यान में रखना। तो ये कंटेंट का स्रोत है, वहां से आप लोगों को मिल जाए। यहां से हम लोग बढ़ते हैं आगे। जब हम लोग यहां से आगे बढ़ेंगे तो <coughs> आप लोग मिल, जैसे यहाँ पर लिखा ना ठोस अपशिष्ट प्रबंधन, नगरीय एवं औद्योगिक अपशिष्ट, ये अगर मैं कहूँ ये पुराने सिलेबस में भी था। क्या है? पुराने सिलेबस, पुराने सिलेबस का मतलब यहाँ पर होता है मेरा 2020 के जो पहले था उसमें भी ये सिलेबस में आपको मिलेगा। बाकी स्रोत तो मैंने आपको बता ही दिया कि कहाँ पर आपको मिलेगा, ठीक है। चलिए यहाँ से हम लोग बढ़ते हैं आगे। फिर ये आता है प्रश्न पत्र चार। प्रश्न पत्र चार है, अगर मैं आप लोगों से कहूं अगर किसी प्रश्न पत्र में सबसे ज्यादा परिवर्तन हुआ है, जिसको हम लोग कहते हैं ड्रास्टिक चेंज जिसमें हुआ है, तो वो है पेपर चार। पेपर चार में बहुत बड़ा परिवर्तन हुआ, ध्यान सुनना, बहुत बड़ा परिवर्तन हुआ। और बहुत बड़े परिवर्तन में इकोनॉमी, इसमें पहले एक ही भाग हुआ करते थे, अब दो भाग हो गए, पार्ट ए और पार्ट बी। मुझे ऐसा लगता था कि जब विद्यार्थी पहले मेंस लिखता रहा होगा तो जब पेपर तीन खत्म हो जाता था तो उसके बाद वो थोड़ा सा लंबी सांस लेता था, सुकून की सांस लेता था, और उसको ऐसा लगता था कि नहीं ठीक है, अब आगे उतना लिखना नहीं पड़ेगा। लेकिन ऐसा अब नहीं है।
ठीक है, चलिए अब अगर हम लोग बात करें चौथा पेपर है, चौथे पेपर में जैसे अगर मैं आपसे कहूँ पहले 200 नंबर का था पूरा का पूरा चौथा पेपर, अब यहाँ पर 100 नंबर इंक्रीज हो गया है, क्योंकि पहले क्या था पूरा का पूरा 200 नंबर का एथिक्स का पेपर होता था, अब 150 और 150 तो टोटल कितने हो गए 300। ठीक है, चलिए यहाँ पर अगर हम लोग बात करें, यहाँ पर बाकी सारी सारी चीजें हैं, ये षट दर्शन है, चाहे इतिहास में पढ़ो चाहे यहाँ, लेकिन यहाँ पर डिटेल में। फिर यहाँ पर है ये सब के सब नए लोग जुड़े हैं, नए लोग जुड़े हैं। यहाँ पर मैंने कहा एक जगह हमने और पढ़ लिया है किसको, देवी अहिल्याबाई होलकर को। बाकी ये कुछ नए नाम जुड़ गए, बाकी आप लोग यहाँ पर पढ़ते रहे होंगे। ये राष्ट्रीय अवधारणा, शक्ति संगठन है ना, राष्ट्रीय सुरक्षा, ये सारे के सारे सेक्शन, ये नैतिक मूल्य, ये पॉइंट आप लोगों के लिए नए हैं जो इसके पहले नहीं थे। ठीक है, चलिए यहाँ से हम लोग पढ़ते हैं आगे। फिर उसके बाद अगर हम लोग बात करें भगवत गीता, प्रशासन, ये आप लोगों को काम करना पड़ेगा। यहाँ पर यहाँ पर कुछ पॉइंट तो ये वाले सेक्शन है, ये हम लोग पहले से पढ़ते भी रहे, ये वाला टॉपिक है। ठीक है, अब यहाँ पर आ गया है। यहाँ से हम लोग बढ़ते हैं आगे, ये तो सिलेबस में था। यहाँ पर है मनोविकार एवं मनोचिकित्सा, ये आप लोगों का साइकोलॉजी का टॉपिक है, ये साइकोलॉजी का टॉपिक है। और अगर हम बात करें जो डीएवीवी में बीए का सिलेबस है, उस बीए के सिलेबस में सारी की सारी चीजें आपकी हैं। तो डीएवीवी में जो बीए का सिलेबस आपको मिलेगा साइकोलॉजी में, उसमें सारे के सारे टॉपिक आपको यहाँ पर मिल जाएंगे। चलिए हम लोग बढ़ते हैं यहाँ से आगे। तो ये पूरा का पूरा सेक्शन है नैतिक मूल्य, लोक प्रशासन में नैतिक मूल्य, ये आप लोगों टेक्नोलॉजी एवं नैतिक मूल्य, ये आप लोगों के लिए एकदम से नया लग रहा है। नया किस संदर्भ में लग रहा है कि पहले ही पूरे सिलेबस में नहीं था। फिर ये तो पूरा का पूरा पुराना सिलेबस आपको मिल जाएगा। ये केस स्टडी है, पहले जैसा, पहले भी केस स्टडी आती थी। फिर यहाँ पर ये आपका टॉपिक पूरा का पूरा नया है, पूरा का पूरा नया है। इसको हम लोग उद्यमिता के नाम से जानते हैं, उद्यमिता, प्रबंधन, व्यक्तित्व विकास एवं केस स्टडी। ये पूरा का पूरा नया है, डेढ़ सौ नंबर का पूरा का पूरा इसमें नया। अब आपको यहाँ पर ढूंढने पड़ेंगे कंटेंट। कंटेंट की अगर हम लोग बात करें, ये एक सेक्शन है कि ये उद्यमिता विकास एवं ये उद्यमिता विकास, ये उद्यमिता की अवधारणा एवं महत्व, ये पहला, पहला पॉइंट जो आपको मिलेगा ये उत्तराखंड यूनिवर्सिटी है। उत्तराखंड यूनिवर्सिटी के सिलेबस में आपको मिल जाएगा, वहाँ की ओपन यूनिवर्सिटी है। और एक बुक का नाम है एमसीएम दो सौ दो, उसमें आपको ये पूरा का पूरा सिलेबस मिल जाएगा। वहां से चुपचाप इसको उठाकर ऐसे ही रख दिया गया, तो कंटेंट आप वहां से कलेक्ट कर सकते हो बहुत आसानी से। बाकी ये पूरा का पूरा टॉपिक आपका नया है। फिर एक नया टॉपिक आप लोगों का और यहाँ पर दिखेगा, उससे फिर ये तो देखा नहीं startup India, make in India मैंने आपसे कहा था ना, ये सब करंट के टॉपिक है। तो कुल मिला के अब आपके सिलेबस में करंट का योगदान खूब बढ़ गया है। चलिए चलते हैं, यहाँ से हम लोग आगे। फिर एक सेक्शन आता है यहाँ पर व्यावसायिक संगठन एवं प्रबंधन। ये एनसीईआरटी की बुक है बारहवीं क्लास की। बारहवीं क्लास में उसे हम लोग कहते हैं व्यवसाय अध्ययन भाग एक। तो व्यवसाय अध्ययन भाग एक में आप लोगों को ये मिल जाएगा एनसीईआरटी में। कहां पर मिलेगा? एनसीईआरटी में। तो ये वाला टॉपिक आप लोगों को वहां से मिलेगा, तो ये आप वहां से कलेक्ट कर लेना। फिर उसके बाद यहां पर एक सेक्शन आता है, उससे हम लोग कहते हैं प्रशासन एवं प्रबंधन। प्रशासन एवं प्रबंधन है, यहां पर एक टॉपिक आपका मिलेगा। इसके बाद यहां से हम लोग थोड़ा सा आगे बढ़ेंगे, फिर आता है समग्र व्यक्तित्व विकास। ये आप लोगों को एक यूनिवर्सिटी है राजस्थान की, उसे हम लोग कहते हैं जैन विद्या, सॉरी उसका नाम है जैन विश्व भारतीय विश्वविद्यालय। उसका एक सिलेबस है, उस पूरे के पूरे सिलेबस में ये सारी की सारी चीजें आपकी मेंशन है और ये पढ़ाया जाता है बीए थर्ड ईयर में। तो बीए थर्ड ईयर से आप लोग इसको वहां से कलेक्ट कर सकते हो बहुत आसानी से। ठीक है, वैसे अगर मैं आपसे कहूँ ये वाला सिलेबस है, ये पूरा टॉपिक है, आप लोग मुझे ऐसा लगता है कि एक दो तीन चार पाँच छह टॉपिक है और आना यहाँ से तीस नंबर का प्रश्न है। ठीक है, तो ये आपका पूरा का पूरा सेक्शन यहाँ से कवर हो जाएगा। तो स्रोत मैंने आपको बता दिए कहाँ कहाँ से चीजें कलेक्ट कर लेना। यहाँ पर अभी अब आपको मिल गया है केस स्टडी, ये भी आप लोगों के लिए वैसे नया है। पहले ठीक है केस स्टडी आती थी, इथिक्स में आती थी, अब यहाँ पर अलग-अलग आने लगी। ठीक है, चलिए यहाँ से हम लोग बढ़ते हैं प्रश्न पत्र पांच है। प्रश्न पत्र पांच में मुझे ऐसा लगता है कि पहले कुछ था उसको हटा दिया गया, कुछ चीजें नई जोड़ दी गई। जैसे अगर हम लोग बात करें यहाँ पर है रस छंद, पहले अलंकार था तो उसको हटा दिया गया है। तो अंग एवं प्रकार हो गया, दोहा सोरठा ये आपका सेक्शन है, वाक्य संरचना एवं प्रकार, ये सारे के सारे सेक्शन, ये बोलियां ये आपकी नई है, इन ये नए नए वाले सेक्शन है, ये यहाँ पर जुड़े हुए हैं। इसके अलावा यहाँ पर अगर मैं कहूँ कि उसकी स्लाइड नहीं है लगता है, जो निबंध वाला सेक्शन है, निबंध और प्रारूप वाला, उसमें ज़्यादा चेंज तो नहीं हुए हैं, पैटर्न में भी चेंज नहीं हुआ, मार्क्स में भी चेंज नहीं हुआ है, लेकिन सबसे ज़्यादा जो परिवर्तन है वहां पर टॉपिक्स, नंबर ऑफ जो निबंध के टॉपिक्स दिए रहते हैं वो बढ़ गए हैं। और बहुत सारे टॉपिक्स जैसे आप लोगों ने देखा होगा, बहुत सारे टॉपिक्स इधर भी है, इकोनॉमी में भी है, हिस्ट्री में भी है, वही कहाँ पर है, निबंध में भी है। तो अगर मैं आपसे कहूँ ठीक है सिलेबस बढ़ा है, इसमें कोई शक नहीं, लेकिन जो विषय है, टॉपिक्स है, उनकी पुनरावृत्ति भी ज़्यादा हुई है। तो अगर आप लोग समझदारी से पढ़ोगे, चीज़ों को मैनेज करके पढ़ोगे, तो अगर मैं कहूँ कुछ जगह तो एक तीर से, जैसे कहते हैं ना, एक दो निशाने लगाने जैसी बात है, तो वहाँ पर ऐसी कुछ चीज़ें आपकी बहुत आसानी से हो जाएँगी। तो इस बात को आप लोगों को ध्यान में रखना है, ठीक है। अब जैसे अगर मैं कहूँ कि कुछ लोगों के दिमाग में प्रश्न आना, आना चाहिए, आया होगा कि हर यूनिट से वही पुराने जैसा आएगा कि 30-30 नंबर का हर यूनिट से, तो ऐसा कहीं पर मेंशन नहीं है। लेकिन जो स्वभाव है पैटर्न का, जो पेपर का अरेंजमेंट है, उसके हिसाब से तो आना चाहिए। फिर मैंने आपसे शुरू में कहा था, आयोग परीक्षा के पहले एक मुझे ऐसा लगता है कि नोटिफिकेशन निकालेगा, उसमें एग्जाम का क्या रहेगा, स्वरूप कैसा रहेगा, उस पर वो कोई ना कोई आपको सूचना उपलब्ध करवाएगा, ठीक है। मार्किंग में परिवर्तन हो गया है, मुझे ज़्यादा बताने की ज़रूरत नहीं है, तो वहाँ पर भी होगा। नंबर ऑफ जो मार्क्स हुआ करते थे पहले, वो बढ़ गए, 100 नंबर जितना पहले मेंस का होता था उसमें सौ नंबर जंप हुआ इथिक्स की वजह से। यहाँ पर फिर इंटरव्यू है, इंटरव्यू में भी 10 नंबर बढ़ा, क्यों बढ़ा मुझे नहीं पता, ठीक है, वहाँ पर भी आपका बढ़ गया। पैटर्न जो था वो पैटर्न चेंज हो गया, विशेष रूप से इकोनॉमी का है, केस स्टडी वाले सेक्शन है, वहाँ पर परिवर्तन हो गया, ठीक है। अब केस स्टडी कैसी आएगी अभी पता नहीं है, वो तो एक आध बार पेपर आएगा तो पता चलेगा। बस ये है कि ये पूरे के पूरे सेक्शन है। तो जैसे मैंने आपसे कहा, मैंने कुछ अपने स्तर पर स्रोत कलेक्ट किए थे, वो मैंने आपको बता दिए, कुछ मैंने ये बता दिए कहाँ कहाँ से आप लोग पढ़ सकते हो। बाकी आ, कोशिश यही रहेगी कि जितना जल्दी हो सके उतना जल्दी हम कंटेंट आपको उपलब्ध करवा दें, ठीक है। तो फिर all the best, all the best आपके संघर्ष के लिए, जो नया सिलेबस आया है उसके संघर्ष के लिए आपको ऑल द बेस्ट. और आप लोग करिए मेहनत, और जितना हो सकेगा संस्था की तरफ से आपको सहयोग मिलेगा, भरपूर सहयोग मिलेगा, ठीक है। Thank you.